झूठी शिकायतें बंद हो जाएंगी, छेड़छाड़ के झूठे मुकदमे बंद हो जाएंगे, बलात्कार के झूठे मुकदमे बंद हो जाएंगे, एस सी एस टी जो केस आते हैं झूठे केस, वो झूठे केस बंद हो जाएंगे।
हाँ। हम्म।
तो केवल इतना कर दिया जाए कि झूठ बोलने को गंभीर अपराध घोषित कर दिया जाए।
जी।
हमारे पास रामचरितमानस से बढ़िया कोई हिंदी में पुस्तक नहीं है। रामचरितमानस पढ़ेगा बच्चा तो हिंदी भी सीख लिया, व्याकरण भी सीख लिया, लिखना भी सीख लिया, पढ़ना भी सीख लिया, लेकिन साथ-साथ उसने राम और भरत के बीच का प्यार भी सीख लिया।
जी। जी।
लेकिन हमारी मुस्लिम बेटियों की शादी की उम्र नौ साल चल रही है आज भी, नौ साल।
नौ साल।
नौ साल का मतलब वो ज्यादा से ज्यादा चौथी पास कर पाएगी, अगर वो पढ़ाई कर रही है तो हार्डली थर्ड या फोर्थ तक पढ़ पाएगी, बस उसकी पढ़ाई ब्रेक हो जाएगी। सबसे पहले पॉलीगैमी को बैन करने वाले भगवान श्री राम है।
हम्म।
भगवान श्री राम के पहले तक पॉलीगैमी थी।
अच्छा।
भारत के नौ राज्यों में हिंदू खत्म हो चुके हैं। लद्दाख में एक परसेंट हिंदू बचे हैं, कश्मीर में केवल दो परसेंट हिंदू बचे हैं, लक्षद्वीप में केवल दो परसेंट हिंदू बचे हैं। इस तरीके से हिंदू लगातार आठ राज्यों में खत्म हो चुके हैं।
Welcome to the Abhijit Chavda Podcast. My guest today is Mr. Ashwini Upadhyay. He is an advocate at the Supreme Court of India and he is known as India's PIL man. Please subscribe and enjoy the conversation. Ashwini Upadhyay ji, welcome to the podcast. आपका बहुत स्वागत है। Thank you for coming.
Thank you, thank you.
Sir, आपको क्या कहा जाता है India's PIL man, तो इसके बारे में पहले बात करते हैं। सबसे पहले PIL क्या होता है?
Public interest litigation, जो पब्लिक के इंटरेस्ट में हो, जो किसी के पर्सनल इंटरेस्ट में ना हो, जो नेशन इंटरेस्ट में हो, यूनिटी इंटीग्रिटी जिससे मजबूत हो, जिससे कॉन्स्टिट्यूशन का प्रियम्बल में जो शब्द लिखे हैं ना, social economic political justice, Equality of status, equality of opportunity, fraternity, unity, national integration, जिससे कॉन्स्टिट्यूशनल इथोस को मजबूत किया जा सके, लोगों को न्याय मिल सके, एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम अच्छा हो सके, उन विषयों पे जो हम पिटीशन फाइल करते हैं उसको हम public interest litigation कहते हैं।
जी। हम्म। हम्म। जी। ji. जी। हम्म।
और इसके लिए हमारे पास हाई कोर्ट है पूरे देश की, उसको आर्टिकल टू ट्वेंटी सिक्स में हाई कोर्ट में जा सकते हैं, अदरवाइज हम सीधे सुप्रीम कोर्ट भी जा सकते हैं आर्टिकल थर्टी टू में।
हम्म। जी। अच्छा, तो आप PIL सुप्रीम कोर्ट में करते हैं?
ज़्यादातर मेरी PIL सुप्रीम कोर्ट में है, एक सौ पच्चीस से ज़्यादा मेरी PIL सुप्रीम कोर्ट में है और I think पैंतीस के आसपास मेरी PIL दिल्ली हाई कोर्ट में है, तो टोटल एक सौ साठ के आसपास मेरी PIL है।
हम्म। एक सौ साठ के आसपास। तो आप किन किन विषयों पर PIL करते हैं सर?
मेरी ज़्यादा, सबसे ज़्यादा मेरी PIL इलेक्शन रिफॉर्म के ऊपर है। मेरा ये मानना है कि अगर इलेक्शन सिस्टम अच्छा हो जाए, अच्छे लोग संसद विधानसभा में पहुंचना शुरू हो जाए, तो देश की बहुत सारी समस्याओं का समाधान हो सकता है।
अच्छा। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
दूसरा मेरा फर्म बिलीव है कि भारत की अस्सी परसेंट समस्याओं का समाधान संसद और सुप्रीम कोर्ट से हो सकता है।
जी।
केवल जो बाढ़, सुनामी, आंधी, तूफान, जो जो कहते नहीं नेचुरल, हाँ, उसको छोड़ दिया जाए तो भारत की हर समस्या का समाधान संसद और सुप्रीम कोर्ट से हो सकता है।
नेचुरल कॉज। जी। हाँ।
घटिया कानूनों को ख़त्म करना पड़ेगा, नया कानून बनाना पड़ेगा, इसलिए इन समस्याओं का समाधान हो सकता है।
हम्म। जी।
तो मेरी सबसे ज़्यादा PIL मेरी इलेक्शन रिफॉर्म पे है, उसके बाद मेरी जुडिशियल रिफॉर्म पे है कि जस्टिस विद इन ईयर होना चाहिए, एक साल के अंदर सबको न्याय मिलना चाहिए।
हम्म। अच्छा।
पुलिस रिफॉर्म पे है, पुलिस इंडिपेंडेंट हो, स्वतंत्र हो, पुलिस सत्ता के गुलाम नहीं होनी चाहिए, वो निष्पक्ष होकर काम करे।
जी।
इसके अलावा मेरी जो PIL है वो जेंडर जस्टिस जेंडर इक्वलिटी पे है। बहुत सारे यहाँ पे कुप्रथाएं चल रही हैं जो मुगल काल से चल रही हैं या ब्रिटिश काल से चल रही हैं, जो हमारे देश की कुप्रथाएं नहीं थी, हमारी नहीं थी, वो भारत की कुप्रथाएं नहीं थी, वो विदेश, वो गुलामी के कारण में आई।
अच्छा। अच्छा। हमारी नहीं थी। हाँ जी। जी जी। हम्म।
उन कुरीतियों के खिलाफ जैसे तलाक़ हसन, तलाक़ हसन, तलाक़ बाइन, तलाक़ किनाया, मुता, मिसयार, हलाला, इस तरीके की बहुत सारी कुरीतियाँ।
ये सब क्या होता है वो थोड़ा पूछना पड़ेगा आपको। ठीक है।
तो जेंडर जस्टिस एंड इक्वलिटी पे है, देश की एकता अखंडता मजबूत करने पे है, सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिले, इसके लिए मेरी एक PIL है कि यूनिफॉर्म एजुकेशन होना चाहिए, सब अपनी अपने लैंग्वेज में पढ़ें, लेकिन दसवीं तक कॉमन सिलेबस कॉमन करिकुलम होना चाहिए।
हम्म। जी जी।
तो इस तरीके से मेरी डेढ़ सौ से ज़्यादा PIL है।
ठीक है, तो सबसे पहले इलेक्शन रिफॉर्म, उसमें एग्जैक्टली कौन से कौन से मुद्दों पर आप PIL कर रहे हो?
इलेक्शन रिफॉर्म पे मेरी PIL है कि सबसे पहले तो मिनिमम क्वालिफिकेशन होना चाहिए।
जी।
अगर एक चपरासी के लिए एक मिनिमम क्वालिफिकेशन हो सकती है, होमगार्ड के लिए हो सकती है, ड्राइवर के लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन हो सकती है, हवलदार के लिए हो सकती है, तो सांसद विधायक बनने के लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन क्यों नहीं होनी चाहिए?
हाँ। जी।
और मेरा तो ये मानना है कि एक, एक, एक कॉमन एक एंट्रेंस एग्जाम भी होना चाहिए।
अच्छा।
जैसे आपका टीचर्स के लिए टीईटी होता है, टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, लाइक ऐसे होता है ऑल इंडिया लेवल पे, ऐसा एक होना चाहिए।
हाँ। अच्छा। अच्छा, ओके।
मिनिमम क्वालिफि मिनिमम क्वालिफिकेशन हो, कम से कम बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि सांसद विधायक का जो मुख्य काम है ना, वो कानून बनाना है।
जी बिल्कुल।
और वो कानून तभी अच्छा बना सकते हैं जब उनको देश विदेश के कानूनों की समझ हो, भारत के संविधान की समझ हो।
जी जी। हाँ।
अगर ऐसा कोई व्यक्ति जिसको ना भारत का संविधान पता, न सिंगापुर में क्या चल रहा है, जापान में क्या चल रहा है, फ्रांस में क्या चल रहा है, अमेरिका में क्या चल रहा है, उसको कुछ पता ही नहीं है, समस्या की रूट काज नहीं पता, परमानेंट सोल्यूशन नहीं पता, उसको कानून पे तो न वो ठीक से डिबेट कर पाएगा लोकसभा, विधानसभा या राज्यसभा में, तो फिर कानून नहीं बना पाएगा।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी।
इसलिए मेरा ये मानना है कि जो लॉ मेकर है, सांसद विधायक, इनके लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन हो, मैक्सिमम एज लिमिट होनी चाहिए, इनका इनको एक ही जगह से चुनाव लड़ने की परमिशन होनी चाहिए,
हाँ। हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म।
One nation one voter list होनी चाहिए। हमारे देश में क्या हो रखा है कि जब भी कोई चुनाव आता है कि नई वोटर लिस्ट बनना शुरू हो जाती है।
अच्छा।
पार्षद का चुनाव होगा वोटर लिस्ट बनेगी, प्रधान का चुनाव होगा फिर वोटर लिस्ट बनेगी, फिर विधानसभा का चुनाव होगा फिर वोटर लिस्ट बनेगी, लोकसभा का चुनाव होगा फिर वोटर लिस्ट बनेगी। तो हमारे आधे गवर्नमेंट एम्प्लॉई, खासतौर पर जो टीचर्स हैं प्राइमरी के, वो पूरे पाँच साल तक हर साल मतलब उनकी ड्यूटी लगती रहती है वोटर लिस्ट बनाने में।
हम्म। जी। अच्छा अच्छा।
उसके चक्कर में बच्चों का बहुत नुकसान होता है।
हाँ।
तो एक कॉमन वोटर लिस्ट होनी चाहिए।
जी।
दूसरा, हमने ये मांग किया है कि वोटर लिस्ट बनाने का काम गवर्नमेंट एम्प्लॉई को नहीं होना चाहिए।
हम्म।
भाई हर एक क्षेत्र में आपके पोस्ट ऑफिस है।
हाँ।
अगर व्यक्ति अपना आधार खुद बनवा सकता है, वोटर तो वोटर आईडी क्यों नहीं खुद नहीं बनवाएगा?
बिल्कुल।
उसकी उसकी ड्यूटी है।
हम्म।
दूसरा फिर हमने एक पीआईएल फाइल किया कि कंपलसरी वोटिंग होनी चाहिए।
हम्म।
जब तक कंपलसरी वोटिंग नहीं होगी तब तक वोटिंग का परसेंटेज नहीं बढ़ेगा।
हाँ।
अभी मैक्सिमम जो गया है अस्सी परसेंट तक गया है।
अच्छा।
अगर एक इस पर कानून बन जाए तो मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि नाइन्टी परसेंट वोटिंग शुरू हो जाएगी।
अच्छा।
वन नेशन वन इलेक्शन हो, पूरे देश में एक साथ चुनाव हो, उस पर मेरी पीआईएल है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
और एक मैंने पीआईएल फाइल किया था कि सांसदों विधायकों के लिए स्पेशल कोर्ट होनी चाहिए एमएलए एमपी की, और वो इस्टेब्लिश हो गई है हो गई है।
अच्छा। अच्छा, हो गई है।
उसका बहुत इंटरेस्टिंग आपको रिजल्ट बताता हूँ।
हाँ।
दो हज़ार सोलह मैंने पीआईएल फाइल किया कि एमएलए एमपी कोर्ट बननी चाहिए स्पेशल, और सांसद विधायक का मुकदमा एक साल में तय होना चाहिए।
हम्म। अच्छा।
कोर्ट ने पूछा क्यों भाई सबके लिए एक जैसा क्यों? हमने कहा इसमें का स्पेशल एमएलए एमपी को स्पेशल ट्रीटमेंट मिलता है, हर जगह उनको स्पेशल प्रोटोकॉल मिलता है, तो कोर्ट में भी स्पेशल उनके लिए प्रोटोकॉल होना चाहिए।
बिल्कुल।
दो हज़ार सत्रह में सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर किया, दो हज़ार अठारह में आते आते पूरे देश में स्पेशल कोर्ट बन गई, सांसदों विधायकों का मुकदमा ट्रांसफर हो गया एमएलए एमपी कोर्ट में।
अच्छा।
दो हज़ार तेईस तक ढाई सौ से ज्यादा सांसदों विधायकों को सजा हो चुकी है।
अच्छा।
जिन लोगों का मुकदमा जज सुनते नहीं थे उनको तारीख पे तारीख मिलती रहती थी, पच्चीस से तीस साल से पेंडिंग पड़ा हुआ था, उनके भी फैसले आ गए।
हाँ।
बड़े बड़े माफिया डान जैसे अतीक अहमद, अशरफ अहमद को सजा हुई, अफजाल अंसारी, मुख्तार अंसारी को सजा हुई, आजम खां उनके बेटे अब्दुल्ला आजम को सजा हुई। ऐसे बहुत सारे माफियाओं को सजा हो गई जिन जो कि क्या करते थे, बार बार डेट लेते रहते थे।
अच्छा।
इस एमएलए एमपी कोर्ट का एक बहुत बड़ा फायदा यह हुआ कि अब जो माफिया हैं, जो अपराधी टाइप के लोग हैं, वो चुनाव में आना नहीं चाहते।
अच्छा, अच्छा।
वो इसलिए नहीं आना चाह रहे हैं, वैसे उनका मुकदमा तीस साल चलेगा, यहां आए तो एक साल में तो डिसाइड हो जाएगा।
हम्म। हाँ, यहाँ आए तो अच्छा।
तो दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव के पहले तो मैं ऐसे लोगों को, तीन लोगों को जानता हूं जिनका टिकट कंफर्म हो गया, उन्होंने टिकट मना कर दिया, बोले हमें चुनाव नहीं लड़ना, क्योंकि उनके एडवोकेट ने बताया कि साहब देखो आपके खिलाफ चालीस मुकदमे चल रहे हैं और इसमें आपका जैसे ही आप चुनाव जीतोगे आपका पूरा केस ट्रांसफर हो जाएगा एमएलए एमपी कोर्ट में, साल भर में फैसला हो जाएगा, आप जेल चले जेल चले जाओगे।
अच्छा। जी।
इससे अच्छा है कि आप नॉर्मल रहो, बाहर रहो, एमएलए एमपी मत बनो।
हम्म।
तो एक डिटरेंट का काम कर रहा है एमएलए एमपी कोर्ट।
अच्छा, अच्छा। बहुत बढ़िया। अच्छा, तो ये इलेक्शन रिफॉर्म वाला है।
ये इलेक्शन रिफॉर्म है।
बाकी बाकी सेकंड कौन सा है? जुडिशियल रिफॉर्म?
जुडिशियल रिफॉर्म पे मेरी पीआईएल है कि एक तो कोर्ट की छुट्टियां कम होनी चाहिए, वर्किंग आवर बढ़ना चाहिए।
जी। हाँ। हम्म।
मेरा ये मानना है कि कम से कम जब इतना पाँच करोड़ मुकदमे कोर्ट चल रहे हैं भारत में, अच्छा पाँच करोड़ केसेस तो district court, high court, supreme court में चल रहे हैं, पाँच करोड़ इसके पैरेलल और भी चल रहे हैं, वो चल रहे हैं जमीन के मुकदमे, वो चलता है तहसीलदार के यहाँ, एसडीएम के यहाँ, एडीएम के यहाँ, चकबंदी अधिकारी के यहाँ, सीओ, एसओसी, डीडीसी, जो कमिश्नर, जो रेवेन्यू के मुकदमे होते हैं।
हम्म। अच्छा। अच्छा। हाँ, हाँ, हाँ।
अब आप सोचो कि पाँच crore district court, high court, supreme court, पाँच करोड़ ये जो रेवेन्यू वाले हो गए, दस करोड़।
दस करोड़। हाँ।
ऑन एन एवरेज अगर एक परिवार में आप पांच आदमी मान के चलिए तो यानी पचास करोड़ लोग इस समय स्लो जुडिशियल सिस्टम के कारण टेंशन में है, उनको तारीख पे तारीख मिल रही है।
हाँ। हम्म। जी।
हमारा ये कहना है भारत में जस्टिस विद इन ईयर लागू होना चाहिए।
हम्म।
जस्टिस विद इन ईयर का मतलब एक घंटे के अंदर एफआईआर, एक महीने में जांच और एक साल के अंदर फैसला।
हम्म। जी।
दुनिया के कई देशों में है।
हम्म।
दुनिया के कई देशों में रेंट का केस तो एक डेट में डिसाइड होता है, तारीख पे तारीख होती नहीं है।
अच्छा।
जबकि हमारे यहाँ रेंट का केस 40 साल के बाद डिसाइड हुआ सुप्रीम कोर्ट से आके।
हाँ। अच्छा।
जितना बेचारे को किराया नहीं मिला मकान मालिक को, उससे ज्यादा उसने district court, high court, supreme court में पैसा खर्च कर दिया।
हम्म।
अभी एक आया है मामला जिसमें वसीयत का था, एक आदमी ने फर्जी बोला मैं इनका बेटा हूं, और वो केस 40 साल के बाद डिसाइड हुआ है।
हम्म। अच्छा। हाँ।
जबकि अगर डीएनए प्रोफाइलिंग हो जाए, डीएनए टेस्टिंग हो जाए, तो एक दिन में पता चल जाएगा इनका बेटा है कि नहीं है।
जी जी जी।
तो ज-, भारत में स्लो जस्टिस सिस्टम के कारण कम से कम 10 लोगों की हत्या होती है।
हाँ। अच्छा।
हत्या कैसे?
कैसे?
गांव में जो जमीनों का विवाद चलता है ना, गरीब आदमी के जमीन पे किसी दबंग ने कब्जा कर लिया, उसको 10 साल तारीख पे तारीख मिलती रहती है, 20 साल तारीख पे तारीख मिलती रहती है।
हाँ। जी।
एक दिन गरीब आदमी क्या करता है, अपने ब-, बच्चों को इकट्ठा करता है, लाठी डंडे उठाता है और दबंग को खदेड़ने जाता है और फिर दबंग गोली चला देता है।
अच्छा। अच्छा।
अगर भारत में स्पीडी जस्टिस हो जाए, जस्टिस विद इन ईयर हो जाए, तो इन दस लोगों, 10 लाख लोगों की जान बच जाएगी।
हाँ। हम्म।
जो जमीन के विवाद में जब देखते हैं कि उनको फैसला नहीं मिल रहा है, एडमिनिस्ट्रेटिव, एडमिनिस्ट्रेशन से उनको कोई सपोर्ट नहीं मिलता है, तहसीलदार कोई सुनता नहीं, अल्टीमेटली जो पूरा सिस्टम है ये दबंग ओरिएंटेड है।
हम्म।
और इसलिए मैं कह रहा हूं कि भारत में अगर जस्टिस विद इन ईयर हो जाए तो बहुत सारी समस्याओं का समाधान हो जाएगा। लोग अवैध निर्माण नहीं करेंगे, लोग अवैध कब्जा नहीं करेंगे। जस्टिस विद इन ईयर हो जाए तो घूसखोरी, कमीशनखोरी, दलाली कम होगी।
हम्म।
अभी ये इसलिए चल रही है, एक तो कानून घटिया है, सजा नहीं होती, और सजा जो होती भी है वो 30-40 साल के बाद होती है।
हम्म। जी।
30-40 साल में आधे गवाह खत्म हो जाते हैं, आधे गवाह ता-, कोर्ट जा जा के थक जाते हैं, अपना बयान वापस ले लेते हैं।
जी। हम्म।
तो एक बहुत बड़ी समस्या है अगर हमारे देश में घूसखोरी, जमाखोरी, मिलावटखोरी, कालाबाजारी, कमीशनखोरी, मानव तस्करी, सोना तस्करी, ये सब जो चल रहा है ना, अलगाववाद, कट्टरवाद, नक्सलवाद, माओवाद, जिहाद, मजहबी उन्माद, धर्मांतरण, घुसपैठ, रोहिंग्या घुसपैठ, बांग्लादेशी घुसपैठ, इसका जो सबसे रूट काज है, एक तो कानून कमजोर है और जो कमजोर है भी उसके अनुसार भी सजा नहीं होती है।
जी जी। हम्म।
तो इसलिए जुडिशियल रिफॉर्म पे मेरी PIL है। पुलिस रिफॉर्म के ऊपर हमारी PIL है कि अभी हमारे यहाँ क्या हो रखा है कि 1861 का पुलिस एक्ट चल रहा है, अंग्रेजों ने बनाया था 1861 में, हाँ, वो कानून आज भी चल रहा है।
जी। उस समय का 1861 का। <laughs>
वो जो कानून ऐसा है कि वो पुलिस हमेशा सत्ता के गुलाम बन के रहेगी।
जी।
कानून 1861 का है, तो अंतर कितना ये आया कि जो पुलिस पहले अंग्रेजों की गुलाम थी वो वर्तमान में रूलिंग पार्टी के गुलाम हो जाती है, काम उसी के अनुसार काम करती है, क्योंकि एक मिनट के अंदर ट्रांसफर हो जाएगा।
हम्म। हम्म। जी। हाँ।
तो अभी हमारे पास पीपल्स पुलिस नहीं है, हमारे पास रूलर्स पुलिस है, और इसलिए लोगों को न्याय नहीं मिल रहा है।
जी।
मतलब कई बार तो ऐसा होता है कि एफआईआर लिखने के पहले वो पहले सांसद विधायक का फोन कराना पड़ता है, तब एफआईआर लिखा जाता है।
अच्छा।
नहीं, एफआईआर नहीं, पुलिस नहीं लिखती एफआईआर, ये भी कड़वी सच्चाई है ये।
अच्छा।
हम ये कह रहे हैं कि पुलिस रिफॉर्म हो, जुडिशियल रिफॉर्म हो, इलेक्शन रिफॉर्म हो। हमारे देश में पुलिस चार्टर नहीं है, सिटीजन चार्टर नहीं है।
हम्म। ये क्या होता है सर?
पुलिस चार्टर का मतलब पुलिस के हर एक काम की एक accountability फिक्स हो जाए।
जी।
आपको इस तरीके का मामला है, आपको तीन दिन के अंदर ये डिसाइड करना है।
अच्छा।
आपको अगर ऐसी मर्डर की जांच है, आपको ये दस दिन के अंदर पूरी जांच कंप्लीट करनी है।
अच्छा।
आपको किडनैपिंग का मामला है, आपको पुलिस चार्टर का मतलब हर एक काम, पुलिस जो कुछ काम करती है उसका स्पेशली बाकायदा एक रजिस्टर मेंटेन होना चाहिए।
अच्छा।
हवलदार का क्या क्या काम है, थानेदार का क्या काम है, डिप्टी एसपी का क्या काम है, कमिश्नर का क्या काम है, एसीपी का क्या काम है, डीसीपी का क्या काम है, और कौन सा काम कितने दिन में करना है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी और accountability दोनों क्लियरली मेंशन होना चाहिए।
हम्म। जी। हम्म।
दुनिया के कई देशों में पुलिस चार्टर है, हमारे देश में पुलिस चार्टर नहीं है। इसलिए हमारे अगर आप देखिए स्टेट्स की पुलिस अलग अलग तरीके से काम करती है।
अच्छा।
यूपी की पुलिस 2017 के पहले अखिलेश यादव के टाइम में जो आतंकवादियों का मुकदमा वापस ले रही थी, वही पुलिस अब आतंकवादियों के घर पे बुलडोजर चलाती है। कैसे? रूलर चेंज हो गया।
जी जी।
हमारा ये कहना नहीं, नहीं ऐसे नहीं होना चाहिए कि रूलर चेंज हो जाए तो पुलिस का बिहेवियर चेंज हो जाए ना। रूलर कोई हो, कानून ऐसा होना चाहिए कि पुलिस अपना अपना ड्यूटी करे।
जी।
और यूपी की पुलिस का बिहेवियर आपको अलग नजर आएगा, केरल की पुलिस का बिहेवियर अलग नजर आएगा, आपको बंगाल की पुलिस का बिहेवियर अलग नजर आएगा, दिल्ली की पुलिस अलग तरीके से काम करती है। हमारा ये कहना कि पूरे देश में one nation one police code होना चाहिए, सबकी ड्यूटीज रिस्पॉन्सिबिलिटी क्लियरली डिफाइन होना चाहिए, उनकी accountability तय होना चाहिए।
जी जी।
कितने सारे मामले में ऐसा होता है कि आपने सुन, सुना होगा सबूत के अभाव में बरी हो गए, ऐसा आता है कि सबूत के अभाव में बरी हो गए।
हम्म। जी जी। हाँ। हम्म।
सबूत के अभाव में क्या होता है कि पुलिस वाला जो इन्वेस्टिगेशन जो इन्वेस्टिगेशन करता है वो पता चला दस लाख रुपए ले लिया, उसको जो जो एविडेंस इकट्ठा करना चाहिए एज पर लॉ वो इकट्ठा नहीं करता, और नहीं करता और बाद में मामला कोर्ट में चला गया और वो बरी हो गया।
हम्म। हम्म।
लेकिन सवाल यह है कि जब बरी हो गया, जिसने इन्वेस्टिगेशन किया उसके ऊपर तो कोई कार्रवाई नहीं हुई, इनजस्टिस हो गया, जिसको सजा होनी चाहिए थी उसको सजा नहीं हुई। एक गरीब आदमी, एक निर्दोष आदमी जेल में सड़ रहा है, दोषी आदमी को जमानत मिल रही है, इसका रूट काज घटिया इन्वेस्टिगेशन, और घटिया इन्वेस्टिगेशन क्यों हुआ? पैसे के लिए, तो उसकी कोई accountability नहीं है। इसलिए मैं कह रहा हूं एक one nation one police charter होना चाहिए, पुलिस कोड होना चाहिए, अठारह सौ इकसठ का पुलिस एक्ट बनाना चाहिए।
हम्म। जी।
दूसरा हमारा एक मेरी PIL है one nation one penal code के ऊपर।
अच्छा।
भारत में जो इंडियन पिनल कोड चल रही है वो 1860 की चल रही है।
अच्छा।
इसका बैकग्राउंड आप समझिए। अठारह में मंगल पांडे ने क्रांति किया, आपने सबने पूरा देश में जो क्रांति हुई, उस क्रांति को दबाने के लिए अंग्रेजों ने ये डिसाइड किया कि अब हम कानून बना के भारतीयों को गुलाम बनाएंगे, कानून के जरिए।
जी। जी, जी। हम्म। जी। कानून के जरिए।
जो काम मुगलों ने तलवार के दम पे किया वो सारा काम अंग्रेजों ने कानून बना बना के किया।
जी।
मैकाले को उन्होंने एक लॉ कमीशन बनाया, मैकाले को लॉ कमीशन का चेयरमैन बनाया और मैकाले को बोला तुम कानून बनाओ, अब इनको कानूनन हम गुलाम बनाएंगे, लाठी डंडे से साथ साथ कानून के जरिए गुलाम बनाएंगे।
हम्म। हाँ। हम्म। हाँ।
पहला कानून जो मैकाले ने बनाया उसको 1860 में बताया इंडियन पिनल कोड।
अच्छा।
हम 2023 में अभी हैं, 75 साल से ज्यादा बीत चुके हैं।
हम्म। हम्म।
125 बार संविधान बदल गया, 5 बार सुप्रीम कोर्ट का फैसला पलट गया,
जी। हम्म।
अग्नि मिसाइल बन गई, ब्रह्मोस मिसाइल बन गई, चंद्रयान बन गया, मंगलयान बन गया, सूर्य पे जाने की तैयारी हो रही है, लेकिन 1860 वाला आईपीसी आज भी चल रहा है।
हम्म। हाँ।
अब इसका डिफरेंस क्या है?
हम्म।
अमेरिका में फेडरल पिनल कोड है और भारत में इंडियन पिनल कोड है।
हाँ। जी।
इंडियन पिनल कोड में केवल 23 चैप्टर है, अमेरिका के फेडरल पिनल कोड में 123 चैप्टर है, जबकि वहां की पॉपुलेशन भी कम है, वहां कंपेरेटिवली यहां से क्राइम भी कम है।
अच्छा। अच्छा। हम्म।
तो कायदे से हमारी पॉपुलेशन ज़्यादा है, हमारा क्राइम, क्राइम ज़्यादा है, तो हमारी, हमारा जो चैप्टर होना चाहिए 200 चैप्टर होना चाहिए, लेकिन हमारे यहाँ केवल 23 चैप्टर है।
हम्म।
हमने क्या किया कि कानूनों का मकड़जाल बना दिया। घूसखोरी का अलग कानून, जमाखोरी का अलग कानून, मिलावटखोरी का अलग कानून, कालाबाजारी का अलग कानून, नशा तस्करी का अलग कानून, मानव तस्करी का अलग कानून, आतंकवाद का अलग कानून, जिहाद कट्टरवाद का अलग कानून, ना माओवाद नक्सलवाद के अलग, ऐसे कानून बनाते चले गए।
हम्म।
अल्टीमेटली जो जस्टिस सिस्टम हो, शुरू होता है थाने से, एफआईआर लिखने से।
हाँ। जी।
एफआईआर लिखने वाला कांस्टेबल होता है जो 10वीं या 12वीं पास होता है।
हम्म। अच्छा।
अब वो 10वीं और 12वीं पास जो कांस्टेबल जो एफआईआर लिखता है, वहीं से शुरू होता है कि वास्तव में सजा होगी कि नहीं होगी। वो बेचारा 12वीं पास 50 कानूनों को कैसे पढ़ेगा?
नहीं है, बिल्कुल नहीं कर पाएगा।
ठीक से एफआईआर नहीं लिखेगा।
हाँ।
जब ठीक से एफआईआर नहीं लिखेगा तो बड़े-बड़े दिग्गज वकील आएंगे और उसको सबूत के अभाव में बरी करा लेंगे।
अच्छा।
अगर one nation one penal code हो, एक ही किताब हो, उसी में चैप्टर वाइज सारे जितने भी ऑफेंस हैं डिक्लेयर होते चले जाएं।
हम्म।
चैप्टर 1 घूसखोरी, चैप्टर 2 जमाखोरी, चैप्टर, चैप्टर 3 मिलावटखोरी, चैप्टर 4 कालाबाजारी, chapter 5 kidnapping, extortion, cyber crime, online extortion, जितने भी अपराध हैं वो करते चले जाए।
जी। हाँ।
और इन तो क्या होगा, जो कांस्टेबल है जो एफआईआर लिखता है उसके लिए बहुत आसान होगा, सीधे वो इंडेक्स देखेगा, अच्छा भाई इन्होंने क्या क्या अपराध किया, वो इंडेक्स में चैप्टर 1, चैप्टर 2, चैप्टर 3 चला जाएगा और वहां से सीधे सीधे सेक्शन डालता चला जाएगा, एक अच्छी एफआईआर बन जाएगी।
जी। जी।
अभी उसको एफआईआर लिखने के लिए 50 किताबें उठानी पड़ती है, 50 कानून उठाना पड़ता है, तो वो उल्टा सीधा धारा डाल देता है, और जब उल्टी सीधी धारा डाल देता है तो बाद में सबूत के अभाव बरी हो जाता है।
अच्छा, अच्छा। अच्छा, अच्छा।
हाँ।
एक ये प्रॉब्लम चल रही है।
अच्छा, अच्छा।
इसलिए मेरा मानना है कि one nation one penal code हो, एक देश एक दंड। भ्रष्टाचार अपराध के लिए जितने कानून हैं पचास के आसपास चल रहे हैं, इनको सबको मर्ज करके एक one nation one penal code हो जाए।
जी। जी।
ऐसे police act one nation one police code हो जाए।
हम्म।
एविडेंस एक्ट पे मैंने PIL चल रही है, हमने ये कहा कि भाई आज के ज़माने में एथिक्स मोरालिटी तो है नहीं, सच लोग बोलते नहीं है, झूठ बोलते हैं।
हम्म। हम्म।
पहले के ज़माने में हमारा जब चूंकि एथिक्स इतनी तगड़ी थी कि पंचायत होती थी, बोलते भाई दोनों लोगों से पूछते क्या है, आ, गंगा जल रखते थे एक लोटे में, उसमें थोड़ा तुलसी रखा, थोड़ा सोना रखा, बोले गांव गंगा जल उठा के बोलो कि जो तुम बात कर रहे हो ये सही है कि नहीं है।
हम्म। जी।
जो आदमी झूठा होता था वो अपना गुनाह कबूल कर लेता था।
हम्म।
ये सिस्टम था हमारे भारत में, लेकिन अब तो खत्म हो गया।
हम्म।
अब सच उगलवाएं कैसे?
हम्म।
चलो एक बार वो गरीब आदमी है तो पुलिस उसको डंडे मार के टॉर्चर करके सच उगलवा लेती है, लेकिन जो सफेद पोश लोग हैं, नेता नौकरशाह, पुलिस उनको थर्ड डिग्री देती नहीं,
हम्म।
नेता नौकरशाह सच बोलते नहीं, तो सच्चाई आएगी कहां से?
जी।
पूरी सच्चाई सामने कैसे आएगी?
हम्म।
इसलिए हमने ये किया कि भाई भारत में एक one nation one evidence code बनाया जाए, अठारह सौ बहत्तर वाला एविडेंस एक्ट बदला जाए।
अठारह सौ बहत्तर।
हमारे देश में जो गवाहों, गवाह होती, गवाही होती है, जो गवाहों के बयान होते हैं, एविडेंस विटनेस जो होता है, एविडेंस जो होता है, ये सारा अठारह सौ बहत्तर वाले कानून से चल रहा है।
जी। हाँ। अच्छा।
नार्को पॉलीग्राफ ब्रेन मैपिंग हमने बनाया नहीं, तो सच्चाई पूरी आती नहीं है, आधे लोग इसके चक्कर में बाइज्जत बरी हो जाते हैं। तो हमने ये मांग किया है कि भारत में एक नार्को पॉलीग्राफ ब्रेन मैपिंग कानून बनाया जाए, हर जिले में एक लैब बनाई जाए।
हम्म।
इसका जो कैलकुलेशन मैंने किया तो पता चला कि एक लैब बनाने में एक करोड़ रुपए खर्च होगा।
ठीक है।
मतलब एक करोड़ रुपए में आपको एक लैब तैयार हो जाएगी जिसमें उस व्यक्ति का आप नार्को टेस्ट कर सकते हैं, पॉलीग्राफ टेस्ट कर सकते हैं, ब्रेन मैपिंग भी कर सकते हैं जरूरत पड़ने पे।
हम्म।
मान लो नार्को करने से पूरी सच्चाई सामने आ गई तो अगले दो टेस्ट की जरूरत ही नहीं, नहीं तो आप तीनों कर लो, डिपेंड करता है कैसा है।
हम्म। जी। हाँ।
भारत में साढ़े सात सौ जिले हैं, एक लैब बनाने में एक करोड़ रुपए, यानी साढ़े सात सौ करोड़ रुपए में पूरे देश में narco polygraph brain mapping lab बन जाएगी।
हम्म। ठीक है सर। जी।
और ये नार्को पॉलीग्राफ ब्रेन मैपिंग का फायदा ये होगा, आधे लोग जो झूठी गवाही देते हैं ना, ये देंगे नहीं, झूठी शिकायतें बंद हो जाएंगी, छेड़छाड़ के झूठे मुकदमे बंद हो जाएंगे, बलात्कार के झूठे मुकदमे बंद हो जाएंगे, एस सी एस टी जो केस आते हैं झूठे केस, वो झूठे केस बंद हो जाएंगे।
हाँ। नहीं देंगे। हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
तो केवल इतना कर दिया जाए कि झूठ बोलने को गंभीर अपराध घोषित कर दिया जाए और नार्को पॉलीग्राफ ब्रेन मैपिंग बना दिया जाए तो डिटरेंट का काम करेगा।
जी। बिल्कुल।
हमारे देश में झूठ बोलना पाप तो है, लेकिन झूठ बोलना अपराध नहीं।
हम्म। अपराध नहीं है।
हम्म।
सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही है, झूठ बोलना अपराध नहीं है, इसलिए लोग झूठी शिकायत करते हैं, झूठी गवाही देते हैं, झूठे मुकदमे दर्ज कराते हैं, सब कुछ झूठा झूठा चलता रहता है।
जी जी जी। हम्म।
और 40 साल के बाद मामला डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट तक आता है, तब सुप्रीम कोर्ट के जज कहते हैं नहीं ये मामला झूठा है। अरे वो झूठ एक दिन में पकड़ी जा सकती है, एक दिन के टेस्ट में पकड़ी जा सकती है।
जी जी जी। हम्म।
तो जो काम एक सप्ताह में हो सकता है, पांच दिन में हो सकता है, उसके लिए 40 साल तक पूरा ट्रेवल करना पड़ता है। दोनों पक्षों को तारीख पे तारीख मिलती रहती है। एक मैं आपको क्लासिक एग्जांपल देता हूं, उत्तर प्रदेश में एक जिला है जौनपुर,
जी।
1985 से वहां एक केस चल रहा है। आज 1985 का मतलब 38 साल हो गए, ठीक है।
अड़तीस साल।
अभी वो लोएस्ट लेवल पे है, जिसको कंसोलिडेशन ऑफिसर कहते हैं, चकबंदी अधिकारी कहते हैं। वो सबसे लोअर लेवल है किसी जमीन के मुकदमे का, स्टार्टिंग पॉइंट वहीं से होता है, वहीं पे है 38 साल से।
अच्छा, तो वहीं पर है। अच्छा।
डिस्प्यूट क्या है, एक आद, दो लोगों ने विल लिखाई है, वसीयत लिखाई है, वो कह रहे हैं हमारी वसीयत ठीक है, दूसरा कह रहा है हमारी वसीयत ठीक है।
हम्म। जी। हम्म।
38 साल से अभी कंसोलिडेशन ऑफिसर के पास है। अगर उसका फैसला आ जाएगा तो वो चैलेंज होके एसओसी के यहाँ जाएगा, वहां का फैसला आएगा तो चैलेंज होके डीडीसी के यहाँ जाएगा, वहां का फैसला आएगा तो चैलेंज होके चकबंदी कमिश्नर के यहाँ जाएगा, चकबंदी कमिश्नर का फैसला आएगा तो चैलेंज होके हाई कोर्ट जाएगा, हाई कोर्ट का फैसला आएगा तो चैलेंज होके सुप्रीम कोर्ट आएगा। अभी 100 साल वो मुकदमा और चलेगा।
हाँ।
अगर हमारे पास एक narco polygraph brain mapping lab होती जौनपुर में और एक हमारे पास कानून होता कि सच कौन रहा, झूठ कौन बोला, दोनों का टेस्ट कर लो, पता कर लो, 2 दिन के अंदर फैसला, किसकी वसीयत असली है किसकी वसीयत नकली है, एक दिन में इसका फैसला हो जाएगा।
जी। जी।
लेकिन आप सोच लो 38 साल से मुकदमा चल रहा है और अभी चलता जा रहा है, चलता जा रहा है, अभी 100 साल और चलेगा इस जिस स्पीड से चल रहा है।
हाँ।
कितनी बार वहां पे लाठियां चल चुकी हैं, डंडे चल चुके हैं, लोग घायल हो चुके हैं, पुलिस केस हो चुका, सब कुछ हो चुका है, 10 बीघे जमीन का मुकदमा है वो, लेकिन अभी तक उसका फैसला नहीं हुआ।
अच्छा। हम्म।
मूल कारण क्या है? घटिया कानून।
हम्म।
तो घटिया कानून के कारण मर्डर हो रहे हैं, लोगों के हाथ पैर टूट रहे हैं, एक्सीडेंट हो रहे हैं, दुश्मनी बढ़ती जा रही है। कानून का खौफ नहीं है ना, इसलिए कोई किसी की जमीन पे कब्जा कर लेता है, कोई सड़क के किनारे अवैध निर्माण कर लेता है, कोई सड़क के किनारे कुछ भी कर ले रहा है, सरकारी जमीन पे कुछ भी कर ले रहा है, पार्क पे कब्जा कर ले रहा है, जो गोचर की जमीन उस पर कब्जा कर लेता है।
जी। जी।
उसका मूल कारण है, पहला कानून घटिया है, दूसरा सच उगलवाने के लिए नार्को पॉलीग्राफ ब्रेन मैपिंग कानून नहीं है, दूसरा झूठ बोलना गंभीर अपराध नहीं है।
हम्म। हम्म।
मेरा यह मानना है कि झूठ बोलने को गंभीर अपराध घोषित कर देना चाहिए।
जी।
अगर हम ये सोचते हैं कि नहीं केवल इस धर्माचार्यों के माध्यम से और इथिक्स पढ़ा के लोगों से सच उगलवा लेंगे, नहीं, दंड होना चाहिए।
नहीं।
झूठ बोला तो दंड, वो जरूरी है।
हम्म। जी बिल्कुल। तो उसके बाद एजुकेशन रिफॉर्म की आप बात कर रहे थे।
एजुकेशन रिफॉर्म पे मेरा ये कहना है कि कॉन्स्टिट्यूशन का ये मेरी पीएल चल रही है, कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है कि सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए, राइट?
जी बिल्कुल। हाँ,
आप, आपको, आपके बच्चों को भी, मेरे बच्चों को भी, सबको इक्वल, इक्वल अपॉर्चुनिटी।
सबको। जी।
आज की डेट में जितने कॉम्पिटिटिव एग्जाम है ना, उनका सबका पेपर एक होता है।
हम्म।
इंजीनियरिंग का पेपर कश्मीर से कन्याकुमारी तक सबके लिए एक ही होता है, चाहे वो सीबीएसई बोर्ड में बच्चा पढ़ा हो, आईसीएसई बोर्ड में पढ़ा हो, कर्नाटक बोर्ड में पढ़े या यूपी बोर्ड पढ़े, कोई फर्क नहीं पड़ता, पेपर एक है।
ओके। हाँ। हम्म।
इंजीनियरिंग का एग्जाम, मेडिकल का exam, NDA, CLAT, bank, railway, IAS, IPS, सबके एग्जाम कॉमन होते हैं।
हाँ।
लेकिन हमारे देश में इस समय 40 तरीके के सिलेबस चल रहे हैं।
हम्म।
सीबीएसई बोर्ड अलग पढ़ा रहा है, आईसीएसई बोर्ड अलग पढ़ा रहा है, यूपी बोर्ड अलग पढ़ा रहा है, बिहार बोर्ड अलग पढ़ा रहा है, बंगाल बोर्ड अलग पढ़ा रहा है।
हम्म।
पहली बात तो जो पढ़ाया जा रहा है वो हमारी लाइफ में उसका काम नहीं है।
<laughs> बिल्कुल।
हमें प्राइमरी में पढ़ाया जा रहा है A square plus B square is equal to two A B, हमारी लाइफ में कोई काम ही नहीं।
उसका आप लाइफ में क्या उपयोग करोगे?
Sine square theta plus cos square theta, क्या हमारी लाइफ में काम है? हाँ, जरूरत नहीं।
जरूरत नहीं है ये सब पढ़ाने की। हाँ।
दूसरा, जिनको पढ़ाना चाहिए उनको नहीं पढ़ा रहे हैं और जिनको नहीं पढ़ाना चाहिए उनको पढ़ा रहे हैं।
हम्म। उनको पढ़ा रहे हैं।
बाबर, हुमायूं, तुगलक, गजनी, गोरी के बारे में हमें पढ़ा के क्या मिल रहा है? अरे हमें अगर पढ़ाना है तो राम के पूर्वजों को पढ़ाओ, हमारे ऋषियों को पढ़ाओ, पाणिनि को पढ़ाओ, भारद्वाज को पढ़ाओ, महर्षि चरक को पढ़ाओ, महर्षि सुश्रुत को पढ़ाओ, महर्षि सारंगधर को पढ़ाओ, महर्षि माधवकर को पढ़ाओ, महर्षि भावप्रकाश को पढ़ाओ, महर्षि पतंजलि को पढ़ाओ।
बिल्कुल।
हमारा जो एजुकेशन सिस्टम था प्राचीन काल, वो ट्रिपल फाइव मॉडल था।
हम्म। हम्म।
ट्रिपल फाइव का मतलब 5 साल का प्राइमरी, 5 साल का सेकेंडरी और 5 साल का ग्रेजुएशन।
ठीक है।
आज भी अगर आप देखिए जो अंग्रेजों ने हमारा कॉपी पेस्ट मारा है, है वही।
हम्म। हम्म।
आज भी फर्स्ट से लेके ग्रेजुएशन तक 15 साल लगता है, लेकिन अंग्रेजों ने क्या किया, कॉपी किया तो थोड़ा उसको बदल दिया।
हम्म।
उन्होंने प्राइमरी 5 साल कर दिया, 3 साल जूनियर हाई स्कूल, छठवीं सातवीं आठवीं, फिर 2 साल सेकेंडरी, 2 साल हायर सेकेंडरी और 3 साल का B A B S C B com.
हम्म।
Ultimately है वो 15 साल का।
हाँ।
हमारा जो प्राचीन सिस्टम था, वैदिक सिस्टम या गुरुकुल सिस्टम, वो भी 15 साल का ही था।
हम्म। हम्म।
बच्चा 8वें 9वें साल में आता था गुरुकुल में और फिर वो 23 साल, 24 साल, 25 साल होते होते गुरुकुल से बाहर हो जाता था, उसकी एजुकेशन कंप्लीट हो जाती थी।
अच्छा। हम्म।
हमारे प्राइमरी में जो पढ़ाया जाता था पहले, वेद पढ़ाया जाता था, यज्ञ विज्ञान पढ़ाया जाता था, अष्टांग योग पढ़ाया जाता था, ठीक है, ऐसी चीजें पढ़ाई जाती थी जिससे बच्चा मानसिक और शारीरिक रूप से बहुत मजबूत हो जाए, क्या गलत है क्या सही है उसको क्लियर हो जाए।
हम्म। जी। हम्म।
बच्चे को प्राइमरी में इस तरीके का सिलेबस था कि वो आंखों से गलत देखना बंद कर दे, कानों से गलत चीज सुनना बंद कर दे, मुंह से गलत चीज खाना बंद कर दे, सेंसेस पे उसके कंट्रोल हो जाए।
हम्म। हम्म।
तो प्राइमरी में फिजिकली फिट हो गया, मेंटली फिट हो गया, उसको सही गलत का फैसला हो गया। माता पिता का सम्मान करना, भाई के साथ कैसे रहना है, रिश्तेदारों के साथ कैसे रहना है, ये सब उसको समझ में आ गया। Air pollution, water pollution, noise pollution से कैसे बचना है, कैसे सेफ्टी क्या क्या प्रिकॉशन लेना है, प्रकृति के साथ कैसे हमें बिहेवियर करना है, वो सब उसने प्राइमरी में सीख लिया। फिर सेकेंडरी में उसको पढ़ाया जाता था, अलग अलग विषय पढ़ाए जाते थे।
हम्म। जी।
अनफॉर्चुनेटली हमारे देश में आज से ही ऐसा विदेशी कस्टम आ गया जिस जो कुछ पढ़ाया जा रहा है उसका लाइफ में हमारे कोई काम नहीं है। आप खुद भी एक बार सोचना, आप जरा इस बात को भी गौर करना कि आपने जो प्राइम एक से लेकर दसवीं तक पढ़ा है वो आपकी कौन सी पढ़ाई आपके काम आएगी।
बिल्कुल।
इनफैक्ट आज आपका जो बिहेवियर है वो आपने सेल्फ स्टडी बाद में किया होगा, उसकी वजह से आपका बिहेवियर पैटर्न बना है। वो प्राइमरी से प्राइमरी सेकेंडरी वाला कोई यूज ही नहीं है।
नहीं, बिल्कुल नहीं।
हम ये कह रहे हैं कि प्राइमरी में आप ट्रिपल फाइव मॉडल सिस्टम डालिए, पाँच साल वैदिक शिक्षा लागू करिए, वेद पढ़ाइए, महाभारत पढ़ाइए, रामचरितमानस पढ़ाइए, योग विज्ञान पढ़ाइए, अष्टांग योग पढ़ाइए, जिससे वो शारीरिक रूप से मानसिक रूप से स्वस्थ हो। उसके बाद उसको विषयों का नॉलेज दीजिए, लेकिन दसवीं तक आप इक्वल एजुकेशन करिए मिनिमम।
जी। हम्म।
बहुत आसान है, हमारे पास ऑलरेडी एक कानून चल रहा है, राइट टू एजुकेशन, R T E।
हम्म। जी जी।
हमारा ये कहना है कि आप उसमें इक्वल वर्ड जोड़ दीजिए तो बन जाएगा राइट टू इक्वल एजुकेशन।
हाँ, जी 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 जी।
ठीक है, जैसे पूरे देश में रेलवे को चलाने के लिए एक रेलवे बोर्ड है, ऐसे आप पूरे एजुकेशन सिस्टम को चलाने के लिए एक एजुकेशन बोर्ड बना दीजिए।
हम्म। जी।
जैसे पूरे देश में फाइनेंस को चलाने के लिए जीएसटी काउंसिल है, ऐसे पूरे देश में एजुकेशन चलाने के लिए एक एजुकेशन काउंसिल बना दीजिए।
हम्म। जी।
जैसे केंद्रीय विद्यालय का सिलेबस पूरे देश का एक है, केंद्रीय विद्यालय का सिलेबस अलग अलग नहीं होता, पूरे देश का एक है।
हम्म। हाँ।
नवोदय स्कूल का सिलेबस पूरे एक होता है, सैनिक स्कूल का सिलेबस पूरे देश का एक होता है। ऐसे ही आप common syllabus common curriculum develop करिए दसवीं तक। बंगाल वाला बंगाली में पढ़े, केरल वाला अपने मलयालम में पढ़े, तमिलनाडु वाला तमिल में पढ़े, यूपी बिहार वाले हिंदी में पढ़े, गुजरात वाला गुजराती में पढ़े, लेकिन सिलेबस और करिकुलम कॉमन करिए। कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि लोगों को तीन भाषाओं का ज्ञान होना चाहिए।
हम्म।
तीन भाषाओं के रूप में आप भारत की ही पुस्तकें जो है उनको पढ़ाइए। जैसे हिंदी पढ़ाना है मान लो, तो हिंदी पढ़ाने में प्राइवेट पब्लिशर की किताब क्यों पढ़ाना?
हाँ। हम्म।
हमारे पास रामचरितमानस से बढ़िया कोई हिंदी में पुस्तक नहीं है। रामचरितमानस पढ़ेगा बच्चा तो हिंदी भी सीख लिया, ग्रामर भी सीख लिया, व्याकरण भी सीख लिया, लिखना भी सीख लिया, पढ़ना भी सीख लिया, लेकिन साथ साथ उसने राम और भरत के बीच का प्यार भी सीख लिया।
जी। जी।
राम अपने पिता से पिता के साथ कैसे बिहेवियर करते थे वो भी सीख लिया, सीता और राम कैसे आपस में बिहेवियर करते थे वो भी सीख लिया।
हम्म। हम्म।
तो एक तरीके से अगर बच्चा रामायण पढ़ेगा तो हिंदी भाषा सीखने के साथ साथ वो एक अच्छा पुत्र भी बनेगा, एक अच्छा भाई भी बनेगा, अच्छा पिता भी बनेगा, अच्छा मित्र भी बनेगा, क्योंकि राम निषाद राज कैसे बिहेवियर करते हैं ये भी सीखेगा, कैसे सेवा की जाती है ये भी सीखेगा, छुआछूत की भावना नहीं होनी चाहिए ये भी सीखेगा।
जी। हम्म। बिल्कुल।
संविधान कहता है कि आप उसको दूसरी लैंग्वेज तीन भाषा पढ़ानी है तो हिंदी के अलावा संस्कृत पढ़ाई जाती है, ठीक है।
बिल्कुल। हाँ।
संस्कृत में आप प्राइवेट किताब क्यों पढ़ा रहे हो? हमारे पास वाल्मीकि रामायण पूरा संस्कृत में है, वाल्मीकि रामायण पढ़ा दीजिए, या वेद हमारे संस्कृत में, वेद पढ़ाइए।
हम्म। बिल्कुल।
बच्चा ग्रामर भी सीखेगा, लैंग्वेज भी सीखेगा, लिटरेचर भी सीखेगा, इसी बहाने वेद भी सीखेगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
और सबसे बड़ी बात ये, ये बड़ा खर्चा भी कम हो जाएगा। जो प्राइवेट पब्लिशर्स की किताब होती है हर साल बदलती रहती है, भले ही एक ही पन्ना बदले लेकिन बदल दिया जाता है।
हाँ हाँ। जी जी।
रामचरितमानस तो आपको बदलने वाला नहीं, तो बड़ा भाई भी उसी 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 बड़े भाई के भी काम आएगा, छोटे भाई के भी काम आएगा, घर परिवार के भी काम आएगा।
बिल्कुल। बिल्कुल।
इसी बहाने घर में रामचरितमानस पे चर्चा होगी, जो होमवर्क कराएगा वो भी चर्चा करेगा,
<laughs>
वेद के ऊपर चर्चा होगी।
हम्म।
मेरा ये मानना है कि दसवीं तक न तो कोई विदेशी लैंग्वेज पढ़ाना चाहिए, न कोई विदेशी पुस्तक पढ़ाना चाहिए, न विदेशी इतिहास, केवल और केवल भारतीय इतिहास, भारतीय संस्कृति, भारतीय परंपरा, भारतीय ज्ञान विज्ञान, भारतीय रीति रिवाज, भारतीय भाषा, ये दसवीं तक मैंडेटरी कर देना चाहिए।
हम्म।
उसके बाद जिसको अगर करना है तो भाई ठीक है, आप जर्मन सीखो, फ्रेंच सीखो, जो करना है वो सीखो, जिस जिसमें जिस फील्ड में जाना उस फील्ड में जाओ, इंजीनियरिंग मेडिकल जो करना है करो, उस पर आप करते रहो।
जी। हम्म।
लेकिन प्राइमरी तक मैंडेटरी होना, दसवीं तक ये मैंडेटरी होना चाहिए।
हम्म।
One nation one syllabus, one nation one curriculum, one nation one education board.
जी।
एक मैंने और पीपीआईएल किया है यूनिफॉर्म हेल्थ केयर के ऊपर।
अच्छा, अच्छा।
एमबीए आप करोगे तीन साल का, एमबीए एचआर से करो, एमबीए फाइनेंस करो, एमबीए मार्केटिंग करो, कुछ भी एमबीए करो, आपका फर्स्ट ईयर कॉमन होता है।
हाँ। हम्म। ओके।
इंजीनियरिंग करो आप, इलेक्ट्रिकल से करो, मैकेनिकल से करो, सिविल से करो, कंप्यूटर से करो, कुछ किसी से भी करो, फर्स्ट ईयर आपका कॉमन होता है।
अच्छा।
लॉ हम लोग करते हैं, first year second year common होता है, लेकिन मेडिकल में ऐसा नहीं है।
अच्छा। हम्म।
जो एमबीबीएस कर रहा है वो केवल एलोपैथी को ही पढ़ेगा, उसको आयुर्वेद के बारे में कुछ भी नहीं पता।
हम्म।
होम्योपैथ वाला केवल होम्योपैथी पढ़ेगा, आयुर्वेद के बारे में कुछ भी नहीं पता।
हम्म।
दुनिया का सबसे जो पुराना हेल्थ केयर सिस्टम है आयुर्वेद है, जिसके नाम पे हम धनतेरस मनाते हैं, भगवान धन्वंतरी के नाम पे।
जी। हम्म।
आज के हजारों साल पहले जब कोई पैथी नहीं थी, तब हमारे पास महर्षि चरक थे, महर्षि सुश्रुत थे, महर्षि माधवकर थे, महर्षि सारंगधर थे, महर्षि भावप्रकाश थे, महर्षि पतंजलि थे।
हम्म।
ये दुनिया के सबसे पुराने और सबसे अच्छे डॉक्टर हैं, फिजिशियन हैं, ये सर्जन हैं।
हम्म। जी, जी।
अनफॉर्चुनेटली हमारे भारत में इन महर्षियों को और इनकी पुस्तक को पढ़ाया नहीं जाता।
हम्म।
आप चाइना में किसी बच्चों को, भारत का बच्चा है, उसको आप चाइना से अगर मेडिकल का कोर्स कराएंगे, उसको फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर में चाइनीज ट्रेडिशनल मेडिकल सिस्टम पढ़ना पड़ेगा।
अच्छा।
वो भले भारत में फिर लौट के आए और उसका कोई काम ही ना आए यहाँ पे, लेकिन उसको वहाँ पढ़ना पड़ेगा।
हम्म।
चाइना ने कंपलसरी कर दिया, दुर्भाग्यवश हमने कंपलसरी नहीं किया।
अच्छा। हम्म।
नतीजा ये हो रहा है कि जहां पे हमारी किसी बीमारी का इलाज बहुत आराम से हो सकता है, कोई एक पॉइंट दबा के हो सकता है, कोई फास्टिंग करके हो सकता है, कोई एक नेचुरल चीज लेके हो सकता है, उसके लिए हमको केमिकल खाना पड़ता है।
हम्म।
तो हमने इसलिए पीआईएल फाइल किया कि भारत में एक इंटीग्रेटेड मेडिकल का कोर्स शुरू किया जाए, जिसमें फर्स्ट ईयर में जो भारतीय चिकित्सा है पहले उसको पढ़ाया जाए, उसके बाद second year, third year, fourth year में आप उसको विदेशी पढ़ाइए, जिसका जिसमें इंटरेस्ट हो उसको पढ़े, लेकिन फर्स्ट ईयर सबका कॉमन हो और फर्स्ट ईयर में सभी जो लोग मेडिकल कर रहे हैं उनको महर्षि चरक, चरक संहिता, सुश्रुत संहिता, माधवकर संहिता, सारंगधर संहिता, भाव प्रकाश संहिता और महर्षि पतंजलि का जो अपना उनकी किताब है, इसको पढ़ाया जाए जिससे लोगों को प्रिवेंशन समझ सीखें।
हम्म। हम्म।
हमारे डॉक्टर क्योर करना तो सीख रहे हैं, प्रिवेंशन नहीं सीख नहीं सीख रहे।
जी, प्रिवेंशन, प्रिवेंशन नहीं सीखते।
And prevention is better than cure.
ji ji, Of course. Ji ji, very important. और उसके बाद कौन सा आपका PIL का एक और फील्ड था?
मेरी PIL है, इसके अलावा जेंडर जस्टिस जेंडर इक्वलिटी के ऊपर।
जेंडर जस्टिस जेंडर इक्वालिटी। आपने बहुत सारे वो कुछ नाम दिए थे अभी जो मुझे पता नहीं है, थोड़ा इलाबोरेट कीजिए please.
Gender justice gender equality पे मेरी दस से ज़्यादा PIL फाइल, दस से ज़्यादा PIL है।
जी हाँ
मैंने सबसे पहले एक PIL फाइल किया कि लड़के लड़की की शादी को मैं बराबर करूं।
हाँ
हमारे देश में आज भी बाकी लोगों में हिंदू, जैन, बौद्ध, सिख में शादी की जो मिनिमम एज अठारह साल है लड़की की, लड़के की इक्कीस साल है।
जी, लड़की की इक्कीस साल,
लेकिन हमारी मुस्लिम बेटियों की शादी की उम्र नौ साल चल रही है आज भी, नौ साल।
नौ साल।
नौ साल का मतलब वो ज्यादा से ज्यादा चौथी पास कर पाएगी, अगर वो पढ़ाई कर रही है तो हार्डली थर्ड या फोर्थ तक पढ़ पाएगी, बस उसकी पढ़ाई ब्रेक हो जाएगी।
हम्म,
दुनिया के एक सौ पच्चीस देशों में शादी विवाह की उम्र समान है, एक सौ पच्चीस कंट्रीज में।
अच्छा।
कहीं उन्नीस साल है, कहीं बीस साल है, कहीं इक्कीस साल है और कुछ देशों में अठारह साल भी है।
जी।
लेकिन जो भी शादी की मिनिमम एज है ना, वो यूनिफॉर्म है, अलग अलग नहीं है।
हाँ। हम्म।
तो पहले तो हमने बोला कि भाई अठारह और इक्कीस क्यों करना, इसको भी बराबर कर दो। दूसरा, मुस्लिम बेटियों की नौ साल क्यों?
हम्म।
अरे उनकी भी एक समान होनी चाहिए। हमारी मुस्लिम बेटियां भी कम से कम बारहवीं पास कर लें।
हम्म।
अगर अट्ठारह साल में शादी की मिनिमम एज होगी सबकी, या बीस साल होगी, वो तो पार्लियामेंट तय करेगा, मैं उस पर नहीं जा रहा हूँ।
हम्म।
तो कम से कम देश की सभी बेटियों की बारहवीं तक की पढ़ाई हो जाएगी, वो फिजिकली मैच्योर होंगी, मेंटली मैच्योर होंगी, हो सकता है कुछ वो कोर्स भी कर लें तो थोड़े फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट भी हो जाएंगी।
हम्म। हम्म। जी।
उनको कोई टॉर्चर नहीं कर पाएगा, उनका कोई शोषण नहीं कर पाएगा।
हम्म।
पढ़-, पढ़ने लिखने के बाद जो कॉन्फिडेंस आता है वो सबको एक रहेगा, कॉन्फिडेंस रहेगा।
हाँ।
तो उस PIL के बाद सरकार को जब नोटिस हुआ तो सरकार ने जया जेटली कमेटी बनाई।
जी।
जया जेटली जो पहले पॉलिटिशियन थी, उन, उन्होंने अपनी रिपोर्ट सौंपी।
हाँ हाँ।
फिर सरकार ने बिल एक पेश किया, लोकसभा से पास हो गया है, अभी स्टैंडिंग कमेटी में है, मुझे लगता है बहुत जल्दी राज्यसभा से पास हो जाएगा, फिर कानून बन जाएगा।
अच्छा।
तो देश में कम से कम देश, देश की सभी बहन बेटियों की शादी की उम्र एक बराबर हो जाएगी।
हम्म।
उन्नीस साल होगी, बीस साल होगी, वो पार्लियामेंट तय करे, लेकिन कम से कम एक बराबर हो जाएगी।
जी। हाँ हाँ।
मैंने दूसरी PIL फाइल किया कि शादी का रजिस्ट्रेशन कंपलसरी करिए।
अच्छा।
उससे बहुत फायदे हैं।
हम्म।
एक तो उसका मिसयूज नहीं होगा, दूसरा कोई छोड़ के भाग वाग नहीं पाएगा। शादी का रजिस्ट्रेशन, जैसे आपका बर्थ आप सर्टिफिकेट बनवाते हैं वो एक तरह, तो वैसे ही शादी का सर्टिफिकेट बनाना कंपलसरी कर दिया जाए।
हाँ। हम्म।
फिर मैंने तीसरी PIL फाइल किया कि ग्राउंड्स ऑफ डिवोर्स सबका कॉमन होना चाहिए।
अच्छा।
अभी ग्राउंड्स ऑफ डिवोर्स सबका अलग अलग है, हर मुस्लिम्स का अलग, पारसी का अलग, क्रिश्चियंस का अलग, हिंदू जैन बौद्ध सिख तो हिंदू कहलाते हैं, उनका एक अपना अलग चल रहा है।
हर एक का अलग है। हाँ। हाँ।
हमारा ये कहना है अगर कोढ़ होने पे डिवोर्स हो सकता है तो वो सबके लिए होना चाहिए, और नहीं तो नहीं होना चाहिए।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
अगर नपुंसकता के आधार पे डिवोर्स हो सकता है या बांझपन के आधार पे डिवोर्स हो सकता है, जिस भी ग्राउंड पे डिवोर्स हो, लेकिन वो सबके लिए अक्रॉस द बोर्ड होना चाहिए, सबके लिए कॉमन होना चाहिए।
हम्म।
ऐसा नहीं कि हिंदू के लिए अलग, बौद्ध के लिए अलग, क्रिश्चियंस के लिए अलग।
जी।
वो मेरी PIL एडमिट हुई, फिर मैंने एक और PIL फाइल किया कि प्रोसीजर ऑफ डिवोर्स भी सबका कॉमन होना चाहिए।
हाँ।
हिंदू जैन बौद्ध सिख का डिवोर्स कोर्ट के जरिए होता है।
अच्छा।
मुस्लिम्स में ट्रिपल तलाक भले खत्म हो गया, उसका कानून भी आ गया, लेकिन चार तरीके के तलाक आज भी चल रहे हैं: तलाक हसन, तलाक एहसन, तलाक बाइन, तलाक किनाया।
हम्म। अच्छा।
और ये जो चारों तरीके के तलाक हैं ये भी एक तरफा है, ये भी मनमानी है, इसमें महिलाओं के लिए कोई स्कोप नहीं है। जो है वो शौहर के लिए है, वो जब चाहे दे दे। इसका मैं आपको दो तीन एग्जाम्पल बताता हूँ। नोएडा में एक चैनल में काम करती है एक लड़की, बेनज़ीर हिना नाम है उसका। उसके हस्बैंड जो कि एडवोकेट है, ये मैं इसलिए बता रहा हूं कि वो भी पढ़ी लिखी जर्नलिस्ट है, हस्बैंड एडवोकेट, यानी दोनों पढ़े लिखे हैं। ये कोई गांव के अनपढ़ अनपढ़ की बात नहीं हो रही है, शहर दिल्ली के, भारत की राजधानी दिल्ली में हो रहा है। उसका हस्बैंड उसको एक चिट्ठी भेजता है, हम तुम्हें तलाक हसन देते हैं अप्रैल में। मई में दूसरी चिट्ठी भेजता है, हम तुम्हें तलाक हसन देते हैं। जून में उसको ईमेल भेजता है, हम तुम्हें तलाक हसन देते हैं। पंद्रह हजार रुपये पेटीएम करता है और दो हजार रुपये फिर से पेटीएम करता है। एक साल का छोटा बच्चा बोले दूध का खर्चा। तो तीन चिट्ठी गई, दो रजिस्टर्ड पोस्ट के जरिए गई, एक ईमेल के जरिए, तीन चिट्ठी गई, तलाक हसन हो गया। पंद्रह हजार रुपये बोला तुम्हारा तीन महीने का खर्चा, दो हजार रुपये दूध का खर्चा, सत्रह हजार रुपये में डिवोर्स हो गया। यह है तलाक हसन।
अच्छा।
ऐसे एक लड़की मेरे पास आई मुंबई से, उसके फादर आटा चक्की पे काम करते हैं, नौकर है, नौकरी करते हैं।
हम्म।
उसके हस्बैंड ने उसको तलाक एहसन दे दिया। एक लड़की मेरे पास कर्नाटक में कलबुर्गी से आई, doctor Saeeda Amreen, MBBS MS gynaecologist, husband MBBS MD physician, सास ससुर पढ़े लिखे, घर में खुद का नर्सिंग होम, उसको तलाक बाइन दे दिया।
अच्छा।
तलाक बाइन मतलब जाओ मैंने तुम्हें आज़ाद किया, जाओ मैंने तुम्हें आज़ाद किया, जाओ मैंने तुम्हें आज़ाद किया, वो तो आज़ाद हो गया।
बस उतना ही।
तो फिर वो तलाक बाइन चैलेंज किया। तो ऐसे जो चार तरीके के तलाक अभी भी चल रहे हैं, तलाक हसन, तलाक हसन, तलाक बाइन, तलाक किनाया। ये मैटर सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है।
हम्म।
अब सुप्रीम कोर्ट जब भी बेंच बनाएगी, लेकिन मेरा ये मानना है कि अगर यूनिफॉर्म सिविल कोड आएगा तो ये सब अपने आप उसमें इंक्लूड हो जाएंगी, अपने आप में ये कुरीतियाँ खत्म हो जाएंगी।
हम्म।
ऐसे ही लोगों को, देश की सभी बहन बेटियों को सक्सेशन और इनहेरिटेंस, विरासत और वसीयत का इक्वल राइट मिले, एक मेरी उस पर भी PIL चल रही है।
हम्म। हाँ। अच्छा।
एडॉप्शन और गार्जियनशिप, बच्चा गोद लेने का अधिकार, बच्चे के भरण पोषण का अधिकार सबको मिले, उस पर PIL चल रही है।
हम्म। अच्छा, अभी सबको नहीं मिलता?
अभी सबको नहीं है, हमारी मुस्लिम बेटियों को नहीं है।
ओ।
माता पिता की देखभाल का अधिकार देश की सभी बेटियों को मिले, उस पर एक PIL है।
हम्म। अच्छा।
पॉपुलेशन कंट्रोल लागू हो, उस पर एक PIL है। हमने अपने इतिहास से देखा नहीं अभिजीत जी, भारत में मानव इतिहास में सबसे पहले पॉलीगैमी को बैन करने वाले भगवान श्री राम हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
भगवान श्री राम के पहले तक पॉलीगैमी थी, लेकिन वाल्मीकि जी ने अपने उत्तरकांड में लिखा हुआ है, बाकायदा दोहा है, तुलसीदास जी ने भी लिखा हुआ है, दुई सुत सीता सुंदर जाए, लवकुश वेद पुराणन गाए।
अच्छा। हम्म।
भगवान श्री राम ने जब राजपाट संभाला तो उन्होंने सबसे पहला काम किया कि अब अब इस पूरे भारत में पॉलीगैमी नहीं होगी, सब लोग एक पति एक पत्नी का व्रत लेंगे।
अच्छा।
और प्रजा को स्पष्ट संदेश देने के लिए चारों भाइयों ने खुद फॉलो किया।
हम्म।
भगवान राम ने एक विवाह किया, लक्ष्मण जी ने एक विवाह किया, भरत जी ने एक विवाह किया, शत्रुघ्न जी ने एक विवाह किया।
जी।
मानव इतिहास में सबसे पहले पॉपुलेशन कंट्रोल पॉलिसी लागू करने वाले भगवान श्री राम हैं।
हम्म।
भगवान राम के दो बच्चे, लक्ष्मण जी के दो बच्चे, भरत जी के दो बच्चे, शत्रुघ्न जी के दो बच्चे।
हम्म। अच्छा।
तो जिस हम अभी पॉपुलेशन कंट्रोल की बात आज हम कर रहे हैं, जिस यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात हम आज कर रहे हैं कि महिला पुरुष को इक्वल राइट हो, महिला पुरुष को समान अधिकार हो, अब से हजारों साल पहले ये भगवान श्री राम लागू कर चुके हैं।
हम्म।
जिस यूनिफॉर्म एजुकेशन की बात हमने आज की आपसे कि मंत्री और संतरी के बच्चे की एक किताब हो, क्लर्क और कलेक्टर के बच्चे की एक किताब हो, कश्मीर और केरल के बच्चे की एक किताब हो, इसको भगवान राम के पूर्वज थे महाराज रघु। आपने सुना होगा, रघुकुल रीति सदा चली आई, प्राण जाई पर बचन न जाई, ऐसी एक चौपाई है।
बिल्कुल। जी। जी, जी।
पूरे उस अखंड भारत में यूनिफॉर्म एजुकेशन सिस्टम लागू करने वाले महाराज रघु हैं।
अच्छा।
इसलिए दशरथ जी जो क्षत्रिय हैं और उनके मंत्री सुमंत जो एक नाविक के बेटे हैं, दोनों एक ही स्कूल में पढ़े थे।
हम्म। हम्म।
आज की डेट में मंत्री और संतरी के बच्चे एक ही स्कूल में नहीं पढ़ते, इतना डिफरेंस हो चुका है।
हम्म। हाँ।
क्लर्क और कलेक्टर का बच्चा एक स्कूल में नहीं पढ़ता, दोनों को बहुत डिफरेंस, अलग अलग क्लास के अलग अलग स्कूल हो गए, एलिट क्लास का अलग स्कूल चल रहा है, मिडिल क्लास का अलग स्कूल चल रहा है, लोअर क्लास सरकारी स्कूल में जा रहा है, सबके अलग अलग। यूनिफॉर्म एजुकेशन उस समय लागू हुआ था।
हम्म।
इसलिए मेरा ये मानना है कि देश की एकता और अखंडता को मजबूत करने के लिए यूनिफॉर्म एजुकेशन जरूरी है। भारत में भाईचारा बनाने के लिए और देश की सभी बहन बेटियों को इक्वल राइट देने के लिए यूनिफॉर्म सिविल कोड जरूरी है।
हम्म। हम्म।
और गरीबी, भूखमरी, कुपोषण, प्रदूषण, air pollution, water pollution, noise pollution, इन सब को रोकने के लिए पॉपुलेशन कंट्रोल जरूरी है।
जी।
उस पर मेरी PIL है।
जी।
भारत में हमारे पास जो पूरी दुनिया की दो परसेंट जमीन है, हमारे पास दुनिया का चार परसेंट पानी है और पॉपुलेशन हमारी दुनिया के बीस परसेंट हो चुकी है।
हाँ। हम्म। जी जी बिल्कुल।
ऑस्ट्रेलिया हमसे तीन गुना बड़ा है, पॉपुलेशन दो करोड़ है, हमारी लगभग डेढ़ सौ एक सौ पैंतालीस करोड़ हो चुकी है ऑफिशियली, ऑफिशियली एक सौ पैंतालीस, अनऑफिशियल आप मान के चलो पांच करोड़ और मान के चलो डेढ़ सौ करोड़ हो चुकी है।
हम्म। हम्म। जी ऑफिशियली अनऑफिशियली पता नहीं क्या होगा। अच्छा। हम्म।
कनाडा का क्षेत्रफल हमसे तीन गुना ज्यादा है, कनाडा की पॉपुलेशन चार करोड़, हम लगभग डेढ़ सौ करोड़।
हम्म। जी।
ब्राजील का क्षेत्रफल हमसे ढाई गुना ज्यादा, ब्राजील की पॉपुलेशन बाईस करोड़, हम लगभग डेढ़ सौ करोड़।
हाँ। जी।
अमेरिका का क्षेत्रफल हमसे तीन गुना ज्यादा, अमेरिका की पॉपुलेशन तैंतीस करोड़, हम लगभग डेढ़ सौ करोड़।
जी।
और चाइना का क्षेत्रफल हमसे तीन गुना ज्यादा, चाइना एक सौ चौवालीस करोड़, हम एक सौ पैंतालीस ऑफिशियली, हम डेढ़ सौ हो गए।
हाँ। ऑफिशियली डेढ़ सौ होगा। जी।
जब तक सरकार दो करोड़ घर बनाती है ना, तब तक दस करोड़ बेघर पैदा हो जाते हैं।
हम्म।
जब तक सरकार दो करोड़ एम्प्लॉयमेंट जनरेट करती है, गवर्नमेंट नहीं, थ्रू मुद्रा लोन, थ्रू अलग अलग तरीके से स्वरोजगार जिसको बोलते हैं, जब तक सरकार दो करोड़ रोजगार जनरेट कर पाती है ना, तब तक दस करोड़ बेरोजगार और पैदा हो जाते हैं।
हाँ। हाँ। हम्म।
नतीजा ये है कि जब भारत की पॉपुलेशन चालीस करोड़ थी तो भारत में चार करोड़ लोग गरीबी रेखा के नीचे थे, यानी दस परसेंट गरीब गरीबी रेखा के नीचे थे, नब्बे परसेंट गरीबी रेखा के ऊपर थे।
अच्छा। हाँ।
आज जब हमारी ऑफिशियल पॉपुलेशन एक सौ पैंतालीस करोड़ है तो ऑफिशियली इक्यासी करोड़, अस्सी करोड़ से ज़्यादा लोगों को मुफ्त में अनाज दिया जा रहा है, यानी अस्सी करोड़ लोग गरीबी रेखा के नीचे हैं।
हम्म।
तो पहले गरीबी रेखा के नीचे दस परसेंट लोग थे, आज गरीबी रेखा के नीचे साठ परसेंट लोग हैं।
साठ परसेंट।
अस्सी करोड़ लोगों को अगर मुफ्त में राशन देना पड़ रहा है, ये गर्व की बात नहीं है, ये शर्म की बात है, ये फेलियर है हमारी सरकारों का।
एक्चुअली। हम्म।
अगर हमने भी चाइना के तरीके से, जब चाइना ने टू टू चाइल्ड पॉलिसी लागू किया, हमने भी किया होता तो आज हमारी पॉपुलेशन नब्बे करोड़ होती। तो मुझे लगता है एयर पोल्यूशन भी कम होता, वाटर पोल्यूशन भी कम होता, नॉइज पोल्यूशन भी कम होता, और जो गरीबी, भूखमरी, कुपोषण है ये भी कम होता, बहुत सारी समस्याओं का समाधान हो गया होता। और आज भी मेरा ये मानना है, जब तक आप यूनिफॉर्म सिविल कोड के साथ पॉपुलेशन कंट्रोल को नहीं लागू करेंगे, कोई भी सरकार आ जाए, कोई भी स्कीम सफल नहीं होगी। हमेशा एक गैप बना रहेगा, एक बैकलॉग बना रहेगा। आप घर बनाते रहेंगे, बेघर यहाँ भी इकट्ठा होते रहेंगे, न कभी झुग्गियाँ खत्म होगी, न कभी बेरोजगारी कम होगी। शहर ऐसे ही आपको जो दिखते हैं ऐसे दिखते रहेंगे।
तो पॉपुलेशन कंट्रोल किस प्रकार से इंप्लीमेंट करना चाहिए? हम दो हमारे दो?
हम दो हमारे दो, मेरा ये मानना है हम दो हमारे दो।
अच्छा।
कुछ लोग इसको कहते हैं नहीं चाइना की जनसंख्या बूढ़ी हो गई। चाइना की जनसंख्या इसलिए रजिस्टर हो गई कि उन्होंने बाद में हम दो हमारे एक कर दिया, इसलिए वो गड़बड़, सिंगल चाइल्ड पॉलिसी कर दिया, इसलिए उनके यहाँ थोड़ा सा, अदरवाइज हम दो हमारे दो स्टैंडर्ड है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी।
एक कर देता हूँ। हाँ, सिंगल चाइल्ड पॉलिसी के साथ। जी जी। हम्म।
एक और एग्जाम लॉजिक दी जाती है कि नहीं नहीं एजुकेशन के साथ पॉपुलेशन कंट्रोल हो जाता है।
हम्म।
एक चीज बताइए, भारत में सबसे ज्यादा एजुकेशन तो हेलमेट पहनने के बारे में,
हम्म।
तो फिर हेलमेट पहनने के लिए कानून क्यों है? हटा दीजिए कानून, लोग अपने आप हेलमेट पहनेंगे। सबसे ज्यादा एजुकेशन कार चलाने वाले को सीट बेल्ट पहनने के बारे में, भाई सीट बेल्ट पहनना चाहिए, फिर कानून क्यों है कि नहीं अगर सीट बेल्ट नहीं पहनोगे तो तुम्हें दंड मिलेगा, हेलमेट नहीं पहनोगे तो तुम्हें पेनल्टी मिलेगी।
हाँ।
एक एग्जाम्पल देने नहीं, केरल का टीएफआर कम है। केरल का टीएफआर कम क्यों है, इसको बहुत अच्छी तरीके से एक्सप्लेन किया जा सकता है। केरल में 20 लोकसभा क्षेत्र हैं।
हाँ।
आप किसी भी एक लोकसभा को उठा लीजिए, चाहे शशि थरूर साहब की त्रिवेंद्रम उठा लीजिए या राहुल गांधी की वायनाड को उठा लीजिए, और 20 साल की वोटर लिस्ट को देख लीजिए, यानी 1999 की वोटर लिस्ट लोकसभा की और 2019 की लोकसभा की वोटर लिस्ट।
हम्म। जी।
भाई वहां तो लिटरेसी बहुत पहले से है, तो कायदे से वहां सबके दो ही दो बच्चे होने चाहिए। आप वोटर लिस्ट उठा के देख लीजिए केरल की, वहां आपको 14 बच्चे 15 बच्चे आज भी मिलेंगे।
अच्छा।
जो केरल का टीएफआर डाउन हुआ है, जो केरल का टीएफआर 2 आ गया है, वो हिंदू और क्रिश्चियन के कारण हुआ है।
हम्म।
और ये फैक्ट है भाई।
हम्म।
जो सेंसस होता है वो 10 साल में होता है, लेकिन वोटर लिस्ट तो हर इलेक्शन के पहले अपडेट होती है ना।
हाँ। बिल्कुल होती है।
पार्षद के इलेक्शन होगा तब भी अपडेट होगी, विधानसभा के इलेक्शन होगा तब भी अपडेट होगी, लोकसभा के इलेक्शन होगा तब भी अपडेट होगी।
जी।
तो मैं ये कह रहा हूं कि भारत का सबसे ज्यादा जो शिक्षा है जहां पे, उसको केरल मानते हैं।
हाँ।
और केरल में आज से शिक्षा नहीं है, 25-30 साल पहले से वेल एजुकेटेड माना गया है।
हाँ।
तो आज की डेट में केरल में 12-12 बच्चे क्यों पैदा हो रहे हैं, 15-15 बच्चे क्यों पैदा हो रहे हैं?
हम्म।
आज जिसको विश्वास नहीं है, मैं तो कहता हूं तो शशि थरूर साहब एक बार देख लें अपने लोकसभा क्षेत्र का वोटर लिस्ट उठा के देख लें, उनको मिलेंगे 12-12 बच्चे मिलेंगे। राहुल गांधी अपने लोकसभा वायनाड को उठा के देख लें, वहां उनको 12-12 बच्चे मिलेंगे, 15-15 बच्चे मिलेंगे। ये कोई मतलब ये रॉकेट साइंस है, इसको पता करना बहुत आसान है।
हम्म।
इलेक्शन कमीशन की वोटर लिस्ट अपडेट होती रहती है, आप देख लीजिए, उसमें आपको मिल जाएगा। इसलिए मेरा मानना है कि वोटर पॉपुलेशन कंट्रोल जरूरी है, लेकिन पॉपुलेशन कंट्रोल ये लॉलीपॉप दे के पॉपुलेशन कंट्रोल नहीं होगा, दंड की व्यवस्था रखना पड़ेगा।
हम्म, बिल्कुल।
आपने अगर टू चाइल्ड स्कीम को फॉलो नहीं किया, आपकी सिटीजनशिप खत्म होगी, आपकी वोटर राइट खत्म होगा, तब जाके इंप्लीमेंट हो पाएगा। ऐसे सोचना नहीं तुम टू चाइल्ड पॉलिसी इंप्लीमेंट अपने अपना लो तो हम तुम्हें पचास हजार रुपए देंगे, तो उसमें भी करप्शन हो जाएगा फिर।
हम्म।
इसलिए वो सब नहीं करना चाहिए। सीधे दंड की व्यवस्था, भाई हेलमेट नहीं पहनने पे दंड है ना, सीट बेल्ट नहीं लगाने पे दंड है, तो ज्यादा बच्चा पैदा करने पे दंड देने में क्या दिक्कत है?
जी। बिल्कुल।
और जो फॉलो करेगा उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
हम्म।
तो फिर इसका दाएं बाएं करके लोग जो विरोध कर रहे हैं, एक्चुअली उनके मन में कुछ अलग है, उन, उनके ऊपर शंका करने की जरूरत है कि वो लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं।
हाँ, आपने कहा कि हमारा ऑफिशियल पॉपुलेशन 145 करोड़ है, एक्चुअली 150 के आसपास होगा।
यस,
तो ये Illegal Immigration से हो रहा है क्लियरली।
बिल्कुल।
उसके बारे में आप कुछ कर रहे हैं?
2017 में मैंने PIL फाइल किया था।
हम्म।
उस समय मैंने कैलकुलेट करके कहा था कि भारत में 5 करोड़ घुसपैठिए आ चुके हैं।
5 करोड़,
5 करोड़, 2017 की बात है, 2023 आ गया, 6 साल हो चुके।
6 साल हो गए। जी।
उसके बाद अभी कोई रुका नहीं है, आना बंद नहीं हुआ है।
हम्म। हम्म।
घुसपैठ का जो मूल कारण है वो है घूसखोरी।
बिल्कुल 100%।
बॉर्डर पे घुसपैठिए दो दो हजार रुपए दे के आते हैं।
हम्म।
अभी कुछ दिन पहले एक छापा पड़ा था ईडी का, तो बंगाल बॉर्डर पे एक बीएसएफ कमांडेंट के यहां से 20 करोड़ रुपए मिले, न्यूज में आया था।
न्यूज़ में आया था जी।
जानते हो 20 करोड़ किसका था? गाय को बाहर भेजने का और बांग्लादेशियों को अंदर लेने का।
अच्छा, गाय की भी बात है इसमें।
हाँ, जितनी गाय बाहर जाएगी उसके भी, उसका भी पैसा लेते हैं, और जितना बांग्लादेशी अंदर आते हैं उनका भी पैसा लेते हैं।
हम्म। अच्छा।
दूसरा, अभी एनआईए ने छापा मारा 10 राज्यों के 55 शहरों में, उनको बाकायदा ऑफिशियली सेंटर मिले हैं घुसपैठ, घुसपैठियों को जो मदद करते हैं, ऐसे उनको सेंटर मिले हैं।
हम्म। अच्छा।
घुसपैठिए बॉर्डर पे 2000 रुपए दे के आते हैं, अंदर आए कॉमन सर्विस सेंटर पे 2000 रुपए दे के आधार बनवा लिया, एक डॉक्यूमेंट हुआ, फिर 2000 रुपए दिया, दलाल को पकड़ा, बर्थ सर्टिफिकेट नगर निगम का 2000 रुपए में बन जाता है।
ठीक है। दो हो गए,
दो डॉक्यूमेंट हुआ, 2000 रुपए दलाल को दे के फिर से राशन कार्ड ले लिया, तीन डॉक्यूमेंट हो गए।
तीन हो गए। हम्म।
तीन डॉक्यूमेंट हुआ, 3 से 4000 रुपए दलाल को देते हैं ड्राइविंग लाइसेंस।
हम्म।
जब 4 डॉक्यूमेंट हो गए, बैंक में खाता खुलवा लिया।
हो गया फिर।
और जब इलेक्शन आया तो वोट सबको चाहिए, ये जो वोट जीवी नेता है वो क्या करते हैं, उनका वोटर आईडी बनवा देते हैं।
हम्म। हम्म।
अब उनके पास, अब वो पूरी मतलब भारत के लोगों के पास, हमारे आपके पास हो सकता है 3 डॉक्यूमेंट मिले, 4 डॉक्यूमेंट मिले, उनके पास 5-6 डॉक्यूमेंट, हमसे ज्यादा डॉक्यूमेंट उन्होंने रखा हुआ है।
हम्म।
हमें ढूंढना पड़ेगा, एकदम वो रेडी टू, एकदम रेडी रखते हैं कि कोई आएगा फट से दिखा देंगे।
हाँ।
जब तक घूसखोरी खत्म नहीं होगी तब तक घुसपैठ बंद नहीं होगी, जब तक घूसखोरी खत्म नहीं होगी तब तक भारत में एनआरसी सफल नहीं होगी।
जी। हम्म।
घूसखोरी के कारण असम के एनआरसी फेल हो गई।
कैसे?
घुसपैठियों ने क्या हुआ, जैसे एक वहां PIL हुई असम से,
असम से, ठीक है
सर्बानंद सोनोवाल जी ने PIL किया सुप्रीम कोर्ट में।
जी। हम्म।
पहली बार तो वहां का एक कानून बना था, उसको उन्होंने चैलेंज किया। दूसरा ये भी बोला यहाँ एनआरसी होनी चाहिए।
हाँ।
गोगोई साहब के यहाँ मैटर गया, गोगोई साहब ने ऑर्डर कर दिया भाई ठीक है एनआरसी करो।
ठीक है।
इस बीच क्या हुआ कि उन्होंने घुसपैठियों ने एक PIL फाइल कराई सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट में वो PIL करीब 1.5 साल चलती रही, 2 साल चलती रही।
हाँ।
इस बीच उनको टाइम मिल गया और उन्होंने 2000 रुपये में आधार, 2000 रुपये में राशन कार्ड, 2000 रुपये में बर्थ सर्टिफिकेट, 3000 रुपये में ड्राइविंग लाइसेंस, ऐसे सब डॉक्यूमेंट इकट्ठा कर लिया।
सब घुसपैठी वाला है।
जब रजिस्टर बनना हुआ, इसमें एक रजिस्टर बनता है, फैमिली का रजिस्टर, कुटुंब रजिस्टर बोलते हैं।
हाँ। ठीक है।
और वो रजिस्टर जाता कौन है बनाने, जो सी ग्रेड और डी ग्रेड के गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं, लेखपाल, पटवारी, चपरासी, प्राइमरी के टीचर भी उसमें लगाए जाते हैं।
हाँ।
ये जाते हैं डोर टू डोर जाएंगे, फैमिली, एक फैमिली का एक एक पन्ना उस पर बनाएंगे, फैमिली का मुखिया का नाम लिखेंगे और उनके मेंबर्स कितने उसको लिखते जाएंगे।
तो ये हाथ से लिखते हैं।
यहाँ से लिखा जाता है, वो रजिस्टर बनाया जाता है।
ठीक है। ठीक है।
और उसके बाद फिर वो वहां पे क्या किया, जो घूसखोर एम्प्लॉई थे उन्होंने घुसपैठियों ने क्या किया, उनको दो दो हजार रुपए देना शुरू किया।
हम्म।
तो उन्होंने घुसपैठियों का नाम रजिस्टर में इंटर कर दिया।
हम्म।
लेकिन बड़ी चालाकी से उन्होंने क्या किया कि असम की पॉपुलेशन बढ़ न जाए तो दिन भर में जितने घुसपैठियों का नाम रजिस्टर में इंटर करते थे उतने असम के लोगों का नाम वो रजिस्टर से निकाल देते थे।
हम्म। आह,
तो जब कंप्लीट एनआरसी हुई, रजिस्टर बना, तो पता चला घुसपैठिए तो भारतीय बन गए, अब भारत के लोग घुसपैठिए हो गए।
हाँ। हाँ।
तो पहले घुसपैठिए सुप्रीम कोर्ट आए, बाद में फिर हंगामा हुआ, भाई जो लोग असम में रह रहे हैं दस साल से, दस पीढ़ियों से, बीस पीढ़ियों, उन्होंने बोला भाई हमारा नाम क्यों नहीं है, ये तो एनआरसी गड़बड़ है।
हम्म। हाँ। बिल्कुल।
तो बड़े प्लान्ड वे में उस पूरे एनआरसी को फेल कर दिया गया।
हम्म।
इसलिए मैं कहता हूं कि जब तक करप्शन खत्म नहीं होगा तब तक इनफिल्ट्रेशन खत्म नहीं होगा।
इस करप्शन को कैसे हम टैकल करें?
करप्शन खत्म करने का एक ही तरीका है, भारत में वन टैक्स सिस्टम लागू किया जाए, one nation one tax system लागू किया जाए।
वन टैक्स सिस्टम, ठीक है
यस, मैंने उस पर PIL फाइल किया।
जी।
भारत में आज की डेट में सौ रुपए से बड़े नोट की जरूरत ही नहीं है।
हम्म।
अस्सी करोड़ लोग गरीब हैं, अस्सी करोड़ लोगों को राशन मिल रहा है, राशन उनको दिया जाता है जो गरीबी रेखा के नीचे होते हैं।
हम्म। जी।
सरकार ये खुद मानती है कि भारत में अस्सी परसेंट लोग पर डे सौ रुपए से कम खर्च करते हैं।
हम्म।
तो जो सौ रुपए से पर डे कम खर्च करते हैं उनको सौ रुपए से बड़े नोट की जरूरत ही नहीं है।
नहीं है।
जो बीस परसेंट लोग सौ रुपए से ज्यादा खर्च करते हैं उनके पास एटीएम, पेटीएम, भीम, UPI, debit card, credit card सब कुछ है।
हर चीज है।
सरकार, सरकारी आंकड़ा ये बताता है कि इस समय पचास करोड़ जनधन खाते खुल चुके हैं।
हम्म।
पचास करोड़ जनधन खाता का मतलब भारत का प्रत्येक गरीब परिवार बैंक से जुड़ चुका है, क्योंकि जनधन खाता गरीबी, गरीबों का खुलता है।
हाँ। जी।
सरकारी आंकड़े बताते हैं कि भारत में इस समय सवा दो सौ करोड़ बैंक अकाउंट, टोटल अकाउंट है, मतलब करंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट, सारे अकाउंट मिला के सवा दो सौ करोड़।
ठीक है। जी। हम्म।
हमारी पॉपुलेशन डेढ़ सौ करोड़, खाते कितने? सवा दो सौ करोड़, ठीक है।
ठीक है। हम्म।
हमारी पॉपुलेशन, हमारे यहाँ टोटल पैंतीस करोड़ परिवार रहते हैं और हमारे देश में एक सौ तीस करोड़ आधार बन चुका है, यानी हर घर में आधार भी बन चुका है।
हम्म। अच्छा। ठीक है।
तो प्रत्येक परिवार के पास एक बैंक अकाउंट भी है, मिनिमम वन।
हाँ।
प्रत्येक परिवार आधार से भी जुड़ा हुआ है।
जी।
अब ऐसे में अगर हम सौ रुपए से बड़ी नोट बंद कर दें, पांच हजार रुपए से महंगे सामान का कैश लेन देन बंद कर दें, पचास हजार रुपए से महंगी प्रॉपर्टी को आधार से लिंक कर दें और सारे टैक्स खत्म करके एक्सपेंडिचर टैक्स लागू कर दें, इनकम टैक्स खत्म कर दें, जीएसटी खत्म कर दें, टीडीएस खत्म कर दें, वैट खत्म कर दें, सब खत्म कर दें, एक्सपेंडिचर टैक्स।
हम्म। हम्म। हाँ। एक्सपेंडिचर टैक्स।
जितना कमाने पे कोई टैक्स नहीं, खर्चा करने पे टैक्स।
खर्चा करने पे।
आप कमाते जाओ कमाते जाओ, भाई कमा के क्या करोगे?
हम्म।
या तो खर्च करोगे या तो बैंक में रखोगे।
हाँ।
खर्च करोगे तो टैक्स दोगे और बैंक में रखोगे तो सरकार को फायदा मिलेगा।
हम्म। जी।
आप एफडी कर लोगे तो भी सरकार को फायदा, आप बैंक में सेविंग में डालोगे तो भी फायदा।
हम्म। जी।
तो विन विन सिचुएशन है। एक बहुत बड़ा फायदा होगा कि पहली बात तो करप्शन खत्म हो जाएगा। करप्शन ऐसे खत्म हो जाएगा, अल्टीमेटली जो है ये क्लर्क हो चाहे कप्तान हो चाहे सांसद विधायक मंत्री पार्षद जो करप्शन करते हैं उससे वो प्रॉपर्टी खरीदते हैं।
हम।
जब आपने पचास हजार रुपए से महंगी प्रॉपर्टी को आधार से लिंक कर दिया तो वो प्रॉपर्टी बेनामी खरीद ही नहीं पाएगा, उसको अपने नाम पे खरीदेगा और अपने नाम पे खरीदेगा तो दिल्ली में बैठे बैठे सॉफ्टवेयर बताएगा कि भाई देखो ये फला राम कुमार ने पचास लाख की प्रॉपर्टी खरीद लिया, एक्चुअल में इसकी कोई इनकम तो है ही नहीं।
हम्म।
भाई सॉफ्टवेयर बता रहा है कि राम कुमार की साल की इनकम दस लाख रुपए है और राम कुमार साल में पचास लाख रुपए खर्च कर रहे हैं, ये बाकी चालीस लाख कहां से आ रहा है?
हाँ।
कोई पकड़ में आ गए फट से।
हम्म।
जब ये सारे टैक्स खत्म हो गए, इनकम टैक्स खत्म हुआ तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट खत्म हो गया। कहां से करप्शन आता है आपको पता है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट कितना करप्शन है। जीएसटी खत्म हो गया तो जीएसटी डिपार्टमेंट खत्म हो गया। जब जीएसटी डिपार्टमेंट खत्म हो गया तो जीएसटी डिपार्टमेंट को चलाने में पचास हजार करोड़ रुपए खर्च होता है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को चलाने में पचास हजार करोड़ रुपए खर्च होता है।
हम्म।
ये जो दोनों डिपार्टमेंट हैं इनके एम्प्लॉइज को वेतन भत्ता, गाड़ी, बंगला, पेंशन, कार, डीजल, पेट्रोल सब कुछ देना पड़ता है ना, मकान देना पड़ता है, सब कुछ देना, इसकी जरूरत ही नहीं है।
हाँ। बिल्कुल। सब। जी।
और भारत में जब तक वन नेशन वन टैक्स था तो भारत की जीडीपी चालीस परसेंट थी। आचार्य चाणक्य तक भारत में वन नेशन वन टैक्स था।
अच्छा।
हाँ, आचार्य चाणक्य के टाइम में व्यापारियों को केवल एक टैक्स देना होता था सरकार को, वो फिक्स टैक्स था।
हम्म। जी।
हम इतने का धंधा कर रहे हैं, इतना टैक्स ले लो।
बस।
उनको इनकम टैक्स, टीडीएस, वैट सब नहीं। ये जो income tax, GST, TDS, VAT, ये विदेशी सिस्टम है, ये कोई बहुत इफेक्टिव नहीं है।
जी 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 बिल्कुल। हम्म।
मेरा ये मानना है कि भारत में अगर वन नेशन वन टैक्स हो जाए तो सबसे बड़ा लाभ तो ये होगा, करप्शन खत्म हो जाएगा। आपके पास खर्च करने की कोई गुंजाइश ही नहीं है। आप पांच हजार रुपए से सामान जब भी महंगे शर्ट, आपकी, आपकी कोट भी पांच हजार से महंगी हो जाएगी, आपको कैश खरीद ही नहीं पाओगे। जैसे आप डिजिटल ट्रांजेक्शन करोगे तो सरकार को पकड़ में आ गया कि भाई आप कितना कमा रहे हो, हम कितना, घड़ी पांच हजार रुपए से महंगी खरीदोगे, सरकार के रिकॉर्ड में आ रही है।
हाँ।
तो जब भी हम कुछ भी महंगा खरीदेंगे, सामान्यतः जो लोग करप्ट लोग करते हैं, चार्टर्ड प्लेन से चलेंगे, बिजनेस क्लास में चलेंगे, महंगे मोबाइल, महंगे चश्मा, महंगी घड़ी, महंगे जूता, जब आप कैश में खरीद ही नहीं पाओगे तो कैश लोगे क्यों?
हाँ हाँ। हाँ हाँ। हम्म।
और जो करप्शन होता है वो कैश में होता है।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
जो घूस दी जाती है हमेशा उसमें दी जाती है।
हम्म।
तो एक बहुत बेसिक सा फंडा है, जितनी बड़ी नोट होती है उतना ज़्यादा करप्शन होता है, जितनी बड़ी नोट होती है उतना ज़्यादा हवाला होता है, जितनी बड़ी नोट होती है उतना ज़्यादा ब्लैक मनी होता है।
हाँ। हम्म।
हमने सौ रुपये से बड़ी नोट बंद कर दिया, पच्चीस परसेंट करप्शन ऐसे ही खत्म हो जाएगा, क्योंकि एक अटैची में सौ रुपए की नोट रखने मान लो एक करोड़ आया, उसी अटैची में अगर आप दो हज़ार की नोट रख दोगे तो बीस करोड़ हो गया।
ठीक है। बिल्कुल।
तो आपने एक अटैची दिया तो एक करोड़ दिया, उसी में दो हज़ार की नोट रख दिया तो बीस करोड़ चला गया।
हाँ।
हवाला भी खत्म, ब्लैक मनी भी खत्म, करप्शन भी खत्म।
हम्म।
आदमी पैसा लेके लेके खर्च ही नहीं कर पाएगा तो पैसा लेगा क्यों?
हम्म।
तो ये वन नेशन वन टैक्स ऐसा हो जाएगा कि एक तो पहली बात करप्शन खत्म होगा, व्यापारियों को बहुत इससे लाभ होगा। अभी उनको जो टेंशन बना रहता है, हर तीन तीन महीने में उनको टैक्स के लिए पूरा स्टेटमेंट बनाना पड़ता है, रिकॉर्डिंग करनी पड़ती है, पूरा उनका मतलब उनकी 25% एनर्जी इसी काम पे लगती है उनको टैक्स कंप्लायंस करने पे।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
मिडिल क्लास को भी ये दिक्कत है, मिडिल क्लास भी परेशान है टैक्स से, अब एलिट क्लास भी परेशान है, बिजनेस क्लास भी परेशान, सारे परेशान है।
बिल्कुल है। हम्म।
और सरकार को जितना पैसा मिलना चाहिए वो मिल भी नहीं पा रहा है।
हम्म।
वन नेशन वन टैक्स से सरकार को बैठे बैठे जितना अभी उनको आ रहा है ना, जीएसटी से, इनकम टैक्स से, टीडीएस से, वैट से, इसका लगभग डबल आएगा। कोई टेंशन नहीं, कोई लाइबिलिटी नहीं, कहीं कोई एक्सपेंडिचर नहीं, और सरकार का भी काम, मिडिल क्लास को भी आराम, कोई टैक्स ही नहीं देना है, बिजनेस क्लास को आराम, कोई टैक्स नहीं देना। और सबसे बड़ी बात ये कि जो थाने का भ्रष्टाचार है, तहसील का भ्रष्टाचार है, जो जिले का भ्रष्टाचार है, जो अदालतों में न्याय बिक रहा है, पैसे दे के न्याय बिक रहा है, वो सब भी बंद हो जाएगा।
हम्म। जी बिल्कुल। आप कुछ कन्वर्जन्स के बारे में भी कुछ कर रहे थे?
कन्वर्जन के खिलाफ मेरी PIL है
हम्म।
सुप्रीम कोर्ट में।
जी।
कन्वर्जन मुगल काल में भी हुआ, कन्वर्जन ब्रिटिश काल में भी हुआ, कन्वर्जन आज भी हो रहा है।
हाँ। जी। आज भी हो रहा है। यस।
एक बहुत गलत नैरेटिव फैलाया गया कि हाँ मुगल बिजनेस करने आए या रूल करने आए। नहीं, न मुगल बिजनेस करने आए थे, न मुगल रूल करने आए थे। मुगल एक्चुअली यहाँ कन्वर्जन कराने आए थे, इस्लाम को फैलाने आए थे।
हम्म।
वो जो बिजनेस किया या रूल उन्होंने पावर लिया, उसका मेन मोटिव था इस्लाम को यहाँ पे फैलाना। ऐसे जो दूसरा नैरेटिव दिया था कि नहीं ईस्ट इंडिया कंपनी बिजनेस करने आई, ब्रिटिश यहाँ बिजनेस करने आई, वो बिजनेस करने आना और यहाँ सरकार, वो एक उनका तरीका था। लेकिन अल्टीमेटली आप देखिए तो जो ओवरऑल जो ब्रिटिश ने किया, यहाँ पे क्रिश्चियनिटी को फैलाया, मुगलों ने इस्लाम को फैलाया, ब्रिटिश ने क्रिश्चियनिटी को फैलाया, अलग अलग उसके लिए उन्होंने कानून, मुगलों ने तलवार के दम पे कन्वर्जन कराया, ब्रिटिश ने कानून बना बना के कन्वर्जन कराया, और वो कन्वर्जन आज भी हो रहा है।
हम्म। हाँ। हम्म।
आज भी इसलिए हो रहा है कि वो ब्रिटिश का, ब्रिटिश जो कॉलोनियल लॉज थे वो ख़त्म नहीं हुए, हमने कठोर कानून बनाया नहीं, हमने दंड की व्यवस्था किया नहीं। मैं आपसे पूछता हूँ,
जी।
कन्वर्जन नेशनल सिक्योरिटी के लिए थ्रेट है कि नहीं?
बिल्कुल है।
तो जब नेशनल सिक्योरिटी के लिए थ्रेट है तो हमारे पास एक कानून है नेशनल सिक्योरिटी एक्ट, लेकिन पुलिस उसको यूज नहीं करती।
हाँ।
कन्वर्जन हमारे देश की यूनिटी और नेशनल इंटीग्रेशन के लिए थ्रेट है कि नहीं?
जी है।
और नेशनल यूनिटी, जो नेशनल और यूनिटी इंटीग्रिटी है, इसके खिलाफ जो थ्रेट है उससे निपटने के लिए हमारे पास एक कानून है यूएपीए, लेकिन पुलिस उसको यूज नहीं करती।
हम्म।
कन्वर्जन एक वेजिंग वॉर है, एक इनडायरेक्ट वॉर है भारत की डेमोग्राफी बदलने के लिए।
डेमोग्राफिक वॉर है।
हमारे पास वेजिंग वॉर के लिए एक सेक्शन भी है इंडियन पिनल कोड में, सेक्शन 121, लेकिन पुलिस उसको यूज ही नहीं करती है।
हम्म। अच्छा।
कन्वर्जन एक सेडिशन है, देशद्रोह है।
हम्म।
भारतीय पंथ के लोगों को विदेशी पंथ में कन्वर्ट करना।
जी।
भारतीय पंथ भारतीय पंथ कहता है सब समान है, विदेशी पंथ कहता है सब समान नहीं है।
हम्म। नहीं है।
तो जो लोग ये मानते हैं सब समान है, महिला पुरुष एक समान है, हिंदू मुस्लिम पारसी एक समान है, ऐसे लोगों को एक ऐसे रिलीजन में कन्वर्ट करना जो कहता है कि नहीं नहीं, जो बिलीवर्स हैं वो तो समान है, जो नॉन बिलीवर्स हैं समान नहीं है, ऐसे में कन्वर्ट कर देना अपने आप में देशद्रोह। इससे बड़ा देशद्रोह क्या हो सकता है कि भारतीयों को एक विदेशी रिलीजन में कन्वर्ट करना और ऐसे विदेशी रिलीजन में करना जो न भारत को मानता, न भारत की संस्कृति को मानता हो, न इक्वालिटी जस्टिस लिबर्टी को मानता हो, जहां पे न लिबर्टी ऑफ थॉट हो, न, न लिबर्टी ऑफ बिलीफ हो, न इक्वालिटी हो, उसमें कन्वर्ट करना ये अपने आप में देशद्रोह है। लेकिन जो कन्वर्जन कराने वाले उनके खिलाफ देशद्रोह की धारा नहीं लगती है। ऐसे जो कन्वर्जन है ये ऑर्गेनाइज क्राइम है, एक व्यक्ति नहीं करता, पूरा सिंडिकेट होता है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
एक व्यक्ति उसको कुछ पैसा उपलब्ध कराएगा, एक व्यक्ति उसको जगह उपलब्ध कराएगा, एक व्यक्ति उसको कुछ ट्रांसपोर्ट के सिस्टम देगा, बाइक देगा, कार देगा, ऐसा पूरा एक कई लोग मिलके करते हैं।
जी।
और ऑर्गेनाइज क्राइम से निपटने के लिए हमारे पास यूपी में गैंगस्टर एक्ट है, महाराष्ट्र में मकोका है, गुजरात में गुजकोका है, स्टेट वाइज अलग अलग कानून है जो ऑर्गेनाइज क्राइम से निपटने के लिए होते हैं।
अच्छा। हम्म।
ऑर्गेनाइज क्राइम से निपटने के लिए जैसे आपने मान लो यूपी में गैंगस्टर एक्ट लगा दिया तो आप हंड्रेड परसेंट प्रॉपर्टी भी जब्त कर सकते हैं, आप उसके घर पे बुलडोजर भी चला सकते हैं, कुर्की भी कर सकते हैं उसकी प्रॉपर्टी को। लेकिन स्टेट गवर्नमेंट अपना जो गैंग जो ऑर्गेनाइज क्राइम का कानून है, जैसे महाराष्ट्र का मकोका या गुजरात का गुजकोका, वो इसको यूज नहीं करती।
अच्छा।
मैंने PIL फाइल किया सुप्रीम कोर्ट में कि जो लोग कन्वर्जन कराते हैं या जो कन्वर्जन कराने में मददगारी मददगार है, उनकी मदद करते हैं, ऐसे लोगों के खिलाफ पांच धारा लगाई जाए, एनएसए लगाया जाए, उसका फायदा ये होगा एक साल तक जमानत नहीं होगी।
हम्म। हम्म।
यूएपीए लगाया जाए, हमारे देश की एकता अखंडता के लिए खतरा, सेडिशन लगाया जाए, ये दोष देशद्रोह है कन्वर्जन, वेजिंग वॉर लगाया जाए क्योंकि हमारी डेमोग्राफी बदल रही है, और इनकी हंड्रेड परसेंट प्रॉपर्टी जब्त करने के लिए गैंगस्टर एक्ट लगाया जाए।
हम्म। जी। जी।
सुप्रीम कोर्ट ने अपने ऑर्डर में कहा, चौदह नवंबर 2022 का ऑर्डर है उस डेट पे, कि हाँ ये सीरियस थ्रेट है नेशनल सिक्योरिटी के लिए। उसके बाद मैंने वो ऑर्डर यूपी पुलिस को दिया, गाजियाबाद के पुलिस कमिश्नर साहब को दिया, तो उन्होंने एक मामले में एनएसए लगाया और वो एनएसए कंफर्म भी हो गया।
अच्छा।
क्या होता है, जैसे आप किसी केस में पहली बार एनएसए लगा रहे हैं, पूरे देश में कहीं नहीं लगाए, तो वो मामला हाई कोर्ट को रेफर होता है।
हाँ। अच्छा, ठीक है।
हाई कोर्ट उसको एग्जामिन करता है कि एनएसए सही सही जगह लगा है कि नहीं लगा।
ठीक है।
तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कंफर्म कर दिया कि हाँ जो एनएसए लगाया है कन्वर्जन के मामले में बिल्कुल ठीक है।
अच्छा।
इसलिए मैं पूरे देश के लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ, सांसदों विधायकों को लिख चुका हूँ कि प्लीज़ आपके एरिया में अगर कहीं कन्वर्जन हो रहा है तो आप कन्वर्जन के मामले में पांच कानून लगवाइए, एनएसए लगवाइए, यूएपीए लगवाइए, सेडिशन लगवाइए, वेजिंग वॉर लगवाइए और गैंगस्टर लगवाइए, उससे जाके रुकेगा।
जी बिल्कुल। हम्म।
लेकिन यूपी पुलिस ने शुरू किया, बाकी पंजाब में सबसे ज्यादा धर्मांतरण हो रहा नहीं हो रहा
धर्मांतरण कहाँ कहाँ हो रहा है भारत में सबसे ज्यादा?
है। देखिए, पाकिस्तान चला गया, वो तो बात की बात है, बांग्लादेश गया, अफगानिस्तान गया, सब चला गया।
गया। हम्म।
भारत के नौ राज्यों में हिंदू खत्म हो चुके हैं।
हम्म।
हम्म? लद्दाख में एक परसेंट हिंदू बचे हैं, कश्मीर में केवल दो परसेंट हिंदू बचे हैं, लक्षद्वीप में केवल दो परसेंट हिंदू बचे हैं, नागालैंड में केवल आठ परसेंट हिंदू हिंदू बचे हैं, मिजोरम में, मेघालय में, इस तरीके से हिंदू लगातार आठ राज्यों में खत्म हो चुके हैं। अगर आप डिस्ट्रिक्ट वाइज देखिए तो भारत के साढ़े सात सौ जिलों में से दो सौ जिलों में हिंदू खत्म हो चुके हैं।
हम्म। इतना ज्यादा?
इतना।
अच्छा।
अगर आप तहसील के हिसाब से देखिए तो भारत में जो बॉर्डर पे दो सौ तिरासी तहसील हैं, 283 तालुका जिसको बोलते हैं साउथ में, हमारे यहाँ तहसील बोलते हैं, उन सभी की सभी बॉर्डर की तहसीलों की डेमोग्राफी बदल चुकी है।
जी। हाँ। अच्छा।
चाहे वो गोवा का बॉर्डर हो, चाहे वो केरल का बॉर्डर हो, चाहे बंगाल का बॉर्डर हो, चाहे असम का बॉर्डर हो, यूपी का बॉर्डर हो, राजस्थान का बॉर्डर हो, गुजरात का बॉर्डर हो, कश्मीर, बॉर्डर पूरा का पूरा खत्म हो चुका है, पूरी डेमोग्राफी बदल चुकी है। और इन टोटलिटी तीन सौ से ज्यादा तहसीलों की डेमोग्राफी बदल चुकी है। डेमोग्राफी बदलने का तीन ही कारण है, घुसपैठ, धर्मांतरण, जनसंख्या विस्फोट।
जी।
और इसमें जो मददगार होता है वो करप्शन।
हम्म।
इसलिए मैंने करप्शन के खिलाफ PIL फाइल किया कि वन नेशन वन टैक्स लगाया जाए।
हम्म।
घुसपैठ के खिलाफ मैंने PIL फाइल किया, एनआरसी लागू किया जाए, घुसपैठियों को आइडेंटिफाई किया जाए।
जी। जी।
धर्मांतरण के लिए हमने PIL फाइल किया कि धर्मांतरण कराने वालों पे पांच धाराएं लगाई जाएं, NSA, UAPA, sedition, waging war और गैंगस्टर एक्ट लगाई जाए।
ठीक है। हम्म।
उसका हमारा विरोध करने के लिए दस पिटीशन आ गई।
दस पिटिशंस
धर्मांतरण वाली मेरी PIL डिसमिस कराने के लिए दस पिटीशन आ गई।
कहाँ से आती है?
और ऐसे ऐसे दिग्गज वकील हायर किए हैं जो बीस-बीस लाख रुपए लेते हैं एक एक सुनवाई का।
अच्छा।
मैं एक दिन कैलकुलेट कर रहा था कि जो दस लोग ये खड़े हो रहे हैं इनकी टोटल फीस कितनी है, तो पता चला डेढ़ करोड़ रुपए उनकी फीस है एक दिन की।
हम्म। दिन की। <laughs>
एक हियरिंग पे सोचिए कितनी बाहर से फंडिंग आ रही कन्वर्जन कराने के लिए।
हम्म।
तो कन्वर्जन की फंडिंग खाड़ी देशों से हवाला के जरिए हो रही है, वेस्ट कंट्रीज से एफसीआरए के जरिए हो रही है, एफसीआरए से भी हो रही है, बैंक के जरिए भी एक फंडिंग हो रही है।
अच्छा, एफ सी आर से। हम्म। कैसे?
तो उसके लिए मैंने एक PIL फाइल किया यूनिफॉर्म बैंकिंग कोड की।
यूनिफॉर्म बैंकिंग।
बैंकिंग कोड मैंने अभी लेटेस्ट मेरी एक PIL है उस पर भी चल रही है।
जी।
हो क्या रहा है कि आरटीजीएस और एनईएफटी ये डोमेस्टिक टूल है, यानी एनईएफटी अगर भारत के अंदर ट्रांजैक्शन है तो आरटीजीएस एनईएफटी कोड यूज किया जाता है।
हाँ। आरटीजीएस एनईएफटी जी। जी।
बाहर से जो पैसा आता है उसके लिए कोड होता है आईएमटी, इंटरनेशनल मनी ट्रांसफर।
ठीक है।
लेकिन ये जो विदेशी बैंकें हैं, HSBC, Western Union, American Express, इस टाइप की जो विदेशी बैंक हैं जिनकी ब्रांचेस भारत में भी हैं, वो वहां से पैसा ट्रांसफर कर रही हैं और यूज कर रही हैं आरटीजीएस एनईएफटी। तो आरबीआई को भी नहीं पता चल रहा है कि कहां कहां से पैसा आ रहा है,
अच्छा। अच्छा।
फाइनेंस मिनिस्ट्री को नहीं पता चल रहा है।
हम्म।
अभी कुछ दिन पहले पता चला कि कानपुर में पत्थरबाजी करने के लिए इक्यावन करोड़ रुपए आया था।
अच्छा।
इसके अलावा यहां दिल्ली में एक घटना हुई थी जिसमें शायद बीस करोड़ रुपए आया था कन्वर्जन कराने के लिए।
अच्छा।
और कन्वर्जन आप देखिए पूरा नॉर्थ ईस्ट तो कन्वर्ट हो चुका है,
हो गया।
यूपी बिहार से कन्वर्जन होते होते जो हमारा सबसे स्ट्रांग पॉइंट था, जो सबसे पावरफुल हमारा सेंटर था, जहां की कन्वर्जन के खिलाफ सिख पंथ बना, पंजाब, सबसे ज्यादा कन्वर्जन वहां हो रहा है।
हम्म। जी, पंजाब। अच्छा।
आप जरा सोचिए, हमारे पूर्वजों ने कन्वर्जन के खिलाफ अपने बच्चों को दीवार में चिनवा दिया, गुरुओं ने हमारे दोनों साहिबजादों को चिनवा दिया, हा?
जी जी जी। जी जी।
कन्वर्जन के खिलाफ हमारे गुरुओं ने अपना गर्दन कटवा दिया। यहाँ दिल्ली में शीशगंज गुरुद्वारा बना हुआ है।
जी।
असंख्य लड़ाइयां हुई।
हम्म।
कन्वर्जन रोकने के लिए शिवाजी महाराज ने कितना अपना घर परिवार छोड़ दिया, पूरे युद्ध में आ गए थे।
हाँ।
और वो कन्वर्जन आज भी चल रहा है। क्यों? क्योंकि एक तो कानून एग्जिस्टिंग कोई स्ट्रांग कानून नहीं है, दूसरा जो कानून है भी NSA, UAPA, waging war, sedition, उसको भी कन्वर्जन में यूज नहीं किया जा रहा है।
हम्म। अच्छा।
और उस मेरी PIL को डिसमिस कराने के लिए दस दस पिटीशन आई हुई है कि डिसमिस कर दो। ये भी पहली बार ऐसा हुआ है कि एक मैटर जो एक सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है उसको all of sudden bench change हो जाती है।
अच्छा।
सुप्रीम कोर्ट में ये रूल है कि जैसे मान लीजिए जो जज सुनते हैं,
हाँ।
जब तक वो रिटायर नहीं होते वो मैटर कंटिन्यू उनके साथ ही चलता है।
अच्छा।
हाँ, जब वो रिटायर हो जाएंगे तो जो उनके दूसरे जज हैं उनके साथ चला जाएगा।
ठीक है।
जस्टिस शाह की बेंच, एम बी शाह हमारा कन्वर्जन का मैटर सुन रहे थे।
जी।
जब वो कोर्ट नंबर सेवन में थे तब उन्होंने नोटिस इशू किया था।
हम्म।
फिर कोर्ट नंबर सिक्स में आए तो मैटर उनके साथ कोर्ट नंबर सिक्स में आया, फाइव में आए तो फाइव में आया, जब वो फोर में आए तो वो मैटर को फोर तक आया।
जी।
जब वो चौथे नंबर के सीनियर मोस्ट जज थे, यानी कोर्ट नंबर फोर में बैठ रहे थे, उन्होंने डेट फिक्स कर दिया, अटॉर्नी जनरल को अमेकस बना दिया, बोले बहुत इंपॉर्टेंट मैटर है, हम इसमें ऑर्डर पास करेंगे हमें, और रेगुलर उसको लगा भी रहे थे, बहुत लंबी डेट भी नहीं दे रहे थे, पंद्रह पंद्रह दिन पे उसको लगा भी रहे थे।
हम्म। अच्छा।
सेंट्रल गवर्नमेंट को पूछा आप इस पर क्या क्या स्टैंड है, आप क्या क्या करने वाले, सब कुछ कर लिया। ऑल ऑफ सडन उनकी बेंच बदल गई और मैटर उनके यहाँ से शिफ्ट हो गया और हमारा मैटर तीस्ता सीतलवाड़ के साथ लगा दिया गया।
अच्छा। अच्छा।
तीस्ता सीतलवाड़ ने जो भारत के एंटी कन्वर्जन लॉ है स्टेट वाले, जैसे मध्य प्रदेश में एंटी कन्वर्जन लॉ है, यूपी में एंटी कन्वर्जन लॉ है, हिमाचल में एंटी कन्वर्जन लॉ, उसको तीस्ता सीतलवाड़ ने चैलेंज किया है।
हम्म। अच्छा।
तीस्ता सीतलवाड़ का ये मानना है कि भारत में एंटी कन्वर्जन लॉ नहीं होना चाहिए, उनका मानना है।
अच्छा, ये उनका मानना है।
हमारा ये कहना है कि भारत में कन्वर्जन को देशद्रोह घोषित करना चाहिए, राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए खतरा घोषित करना चाहिए, यूएपीए लगाना चाहिए, एनएसए लगाना चाहिए, वेजिंग वॉर लगाना चाहिए। और हमारा आज मैटर बहुत अच्छी तरीके चल रहा था। हमारे उनके मैटर में एक तरीके से उन्होंने कानून को चैलेंज किया था, हम तो कुछ नई गाइडलाइन मांग रहे थे, बहुत सिमिलरिटी भी नहीं थी, अलग अलग चल सकता था।
हाँ।
लेकिन ऑल ऑफ सडन उनका मैटर ट्रांसफर हो गया, चीफ जस्टिस साहब ने उसको अपने यहाँ लगा लिया। अब तब से वो ठंडे बस्ते में है, अभी उसमें आगे कुछ हो नहीं रहा है, जब होगा तो देखा जाएगा।
अच्छा। हम्म।
लेकिन मेरा ये मानना है कि अगर हमने धर्मांतरण घुसपैठ को नहीं रोका और जनसंख्या विस्फोट को नहीं रोका तो अगले 20 से 25 साल में बहुत ही विनाशकारी परिणाम हमको देखने को मिलेंगे, क्योंकि पूरे देश में धर्मांतरण हो रहा है।
हम्म।
कश्मीर से कन्याकुमारी तक, कच्छ से कामरूप तक, पंजाब में धर्मांतरण हो रहा है, जहां सिख पंथ बना था केवल और केवल धर्मांतरण रोकने के लिए।
जी जी।
जिन गुरुओं ने बलिदान दिया उस धरती पे धर्मांतरण हो रहा है और आम आदमी पार्टी सरकार कुछ नहीं कर रही है।
हम्म।
मैंने कई बार लिखा केजरीवाल जी को कि भैया आप कम से कम गाजियाबाद में अगर एनएसए लग सकता है कन्वर्जन के खिलाफ, आप क्यों नहीं लगवा रहे हो? आप जानते हैं दुनिया का चौथा सबसे बड़ा चर्च भारत में बन रहा है, जालंधर में, गुरुओं की धरती पे बन रहा है दुनिया का चौथा सबसे बड़ा चर्च।
अच्छा।
इस समय पंजाब में एक तरफ मिशनरीज कन्वर्जन करा रही हैं, दूसरी तरफ जिहादी इस्लामिक कन्वर्जन करा रहे हैं, और पंजाब की पुलिस चुपचाप बैठ के देख रही है। वहां आए दिन जगह जगह वो मीटिंग बुलाई जाती है, नपुंसकता ठीक करने के नाम पे, बांझपन ठीक करने के नाम पे, बीमारियां ठीक करने के नाम पे, ऐसे जगह जगह वो आ, मीटिंग सभाएं बुला बुला के, चंगाई सभा उसको बोलते हैं, वो चंगाई सभा बुला बुला के लोगों को कन्वर्ट करते जा रहे हैं। केजरीवाल की सरकार वहां शांत होकर बैठी हुई आम आदमी पार्टी के, कुछ भी नहीं कर रही है। दुर्भाग्यवश सुप्रीम कोर्ट में भी मैटर आगे बढ़ नहीं रहा है, तो अब तो भगवान ही कुछ करें। लेकिन मेरा ये मानना है इस पे सेंटर को आगे आना चाहिए और सेंटर को तत्काल सारे राज्यों को बोलना चाहिए कि भाई जहां पे भी इस तरीके से डिसिटफुल कन्वर्जन हो रहा है, रॉन्गफुल कन्वर्जन हो रहा है, वहां पे आप एनएसए लगाइए, यूएपीए लगाइए, वेजिंग वॉर लगाइए, तभी ये रुकेगा, नहीं तो कन्वर्जन नहीं रुकेगा। और नहीं रुका तो जैसे नॉर्थ ईस्ट में सारे हम खत्म हो चुके, कश्मीर में खत्म हो गए, लद्दाख में खत्म हो गए, लक्षद्वीप में खत्म हो गए, धीरे धीरे हम पता चला पंजाब में भी खत्म हो जाएंगे, हरियाणा में भी खत्म हो जाएंगे, गुजरात यूपी की सिचुएशन भी वही चल रही है।
जी।
कन्वर्जन को रोकने का एक ही तरीका है, सठे साठ्यम समाचरित, कठोर दंड, और दूसरा कोई तरीका नहीं।
जी बिल्कुल। तो I think हमने सारा का सारा कवर कर लिया मोस्टली। अब मैं एक अंतिम सवाल आपसे पूछूंगा कि आप PIL फाइल करते हैं तो उसका प्रोसेस क्या होता है, उसका उसका परिणाम भी क्या होता है?
आ, मेरी अभिजीत जी PIL चार तरीके की होती है।
हम्म।
एक PIL तो ये होती है जहां मैं सरकार को जगाने की कोशिश करता हूँ, सरकारों के ध्यान में वो विषय होता ही नहीं है।
जी।
एक PIL होती है सरकार समाज को जगाने के लिए होती है। जैसे हिंदू नौ राज्यों में खत्म हो गए हैं, दो सौ जिलों में खत्म हो गए हैं, तीन सौ तहसीलों में खत्म हो गए, ये हिंदुओं को नहीं पता।
ठीक है। हम्म।
और जब मैं हिंदू कहता हूं तो इसका मतलब भारतीयों को नहीं पता।
हम्म।
मैं हिंदुत्व और भारतीयता ये दोनों एक ही चीज है।
जी जी।
तो मैंने फिर PIL फाइल किया कि भाई ये काम करो, इन नौ राज्यों में इनको मैंने अल्पसंख्यक घोषित कर दो,
अच्छा, हाँ।
इन नौ राज्यों में इनको अल्पसंख्यक घोषित कर दो, कम से कम खत्म हो गए हैं तो माइनॉरिटी वाला फायदा तो मिल जाए।
हम्म। जी जी।
आप जरा देखिए, न संविधान में माइनॉरिटी डिफाइन है, न किसी कानून में माइनॉरिटी डिफाइन है।
जी।
सेंटर में माइनॉरिटी अफेयर मिनिस्ट्री चल रही है, राज्यों में माइनॉरिटी अफेयर मिनिस्ट्री चल रही है, सेंटर में माइनॉरिटी कमीशन चल रहा है, राज्यों में माइनॉरिटी कमीशन चल रहा है, माइनॉरिटी अफेयर मिनिस्ट्री की दुनिया भर की योजनाएं चल रही हैं, माइनॉरिटी कमीशन की भी योजनाएं चल रही हैं, हजारों करोड़ रुपए टैक्स पेयर का माइनॉरिटी के नाम पे जा रहा है, लेकिन माइनॉरिटी कौन है कुछ नहीं पता।
हम्म। कोई डेफिनेशन नहीं है।
एक परसेंट वाला माइनॉरिटी की, दो परसेंट वाला माइनॉरिटी की, पाँच परसेंट वाला माइनॉरिटी कहीं नहीं पता।
हम्म।
सेंट्रल लेवल पे माइनॉरिटी की, स्टेट लेवल पे माइनॉरिटी की, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे माइनॉरिटी, माइनॉरिटी किस लेवल पर आइडेंटिफाई किया जाएगा नहीं पता।
हाँ।
यूएन कहता है, जो यूएन की डेफिनेशन है, एनी ग्रुप और community which is socially, economically, politically non-dominant and inferior in population, बहुत नगण्य संख्या में हो, जिसका कोई वजूद ना हो, न जिसका कोई पॉलिटिकल वजूद हो, जिसका न कोई सोशल वजूद हो, कोई वजूद न हो, उसको प्रोटेक्शन की जरूरत है।
hmm. ठीक है।
और भारत में तो उसकी भी जरूरत नहीं। क्यों? क्योंकि भारत के जितने राइट्स हैं ना फंडामेंटल, सबको इक्वल है।
इक्वली एप्लीकेबल। हाँ, ठीक है।
और भारत तो सेकुलर भी है।
हम्म।
सेकुलरिज्म और माइनॉरिटी मेजॉरिटी का कॉन्सेप्ट एक साथ नहीं चलता। जब हमने कह दिया सब एक समान है, माइनॉरिटी को प्रोटेक्शन देने की जरूरत तो पाकिस्तान में है क्योंकि वहां सब एक समान नहीं है।
नहीं चलता। हाँ। एक्चुअली नहीं है।
बांग्लादेश में माइनॉरिटी को अलग से कुछ प्रोटेक्शन की जरूरत है क्योंकि वहां सब एक समान है।
हम्म।
भारत में तो सब एक समान है।
हम्म।
फिर जो भी योजना हो गरीबी के आधार पे हो, इस तरीके से माइनॉरिटी मेजॉरिटी के आधार पे क्या हो रहा है, ये जो माइनॉरिटी का कॉन्सेप्ट है ना, इसके कारण क्या हो रखा है कि दक्षिण के राज्यों में स्टेट स्पॉन्सर्ड कन्वर्जन हो रहा है।
जी। जी, जी, जी। हम्म। अच्छा।
जैसे तमिलनाडु हुआ, केरल हुआ, वहां माइनॉरिटी के नाम पे स्कीम्स चल रही हैं, ठीक है।
हाँ। हम्म।
अब मान लीजिए एक झुग्गी बस्ती है, उसमें झुग्गी बस्ती में रहने वाले सबकी इकोनॉमिक स्टेटस तो एक ही होती है, तभी झुग्गी में रह रहे हैं।
जी। हाँ।
अब पता चला वो झुग्गी में जो मुस्लिम रह रहा है उसको एक हजार रुपये महीने मिल रहा है स्कूल में, वो झुग्गी में जो क्रिश्चियन मिल रहा है उसको भी एक हजार रुपये स्कूल में मिल रहा है, लेकिन उस झुग्गी में जो हिंदू रह रहा है उसको एक हजार रुपये नहीं मिल रहा है।
हम्म। हम्म। क्या बात है।
तो जब स्कूल में एडमिशन कराता है तो वो क्या करते हैं, नाम वाम तो सब वही लिखेंगे, अनिल कुमार, राम कुमार लिखते हैं, जो रिलीजन वाला कॉलम होता है उसमें क्रिश्चियन लिख देते हैं,
हम्म। अच्छा।
केवल कि हमको भी एक हजार रुपये वजीफा मिलता रहे।
अच्छा, अच्छा।
तो टैक्स पेयर के पैसे से इस तरीके से स्टेट स्पॉन्सर्ड कन्वर्जन हो रहा है।
हम्म।
तो सरकार जहां एक तरफ मठ मंदिरों का पैसा लेती है,
जी।
दूसरी तरफ इस उसी पैसे से इधर कन्वर्जन भी करवा रही है।
हम्म।
भारत इकलौता ऐसा देश है जहां पे मेजॉरिटी कम्युनिटी इक्वल राइट के लिए डिमांड कर रही है।
उसी पैसे से। हाँ, एक ही है सदस्य।
पूरी दुनिया में जो माइनॉरिटी होती है वो कहती है हमको इक्वल राइट दे दो, इक्वल राइट दे दो।
जी।
भारत में मेजॉरिटी कम्युनिटी कह रही है हमको इक्वल राइट दे दो, हमको वो राइट।
जी, बिल्कुल।
जैसे आपने मजार को नहीं कंट्रोल किया, आपने दरगाह को कंट्रोल नहीं किया, आपने मस्जिद को कंट्रोल नहीं किया, आपने चर्च को कंट्रोल नहीं किया, ऐसे हमारे मंदिर फ्री कर दो।
भारत में मेजॉरिटी कम्युनिटी कह रही यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करो, पाकिस्तान की माइनॉरिटी कम्युनिटी कहती है यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करो।
<laughs> उल्टा है।
भारत की मेजॉरिटी कम्युनिटी कह रही है धर्मांतरण के खिलाफ कानून बनाओ, पाकिस्तान की माइनॉरिटी कह रही धर्मांतरण के खिलाफ कानून बनाओ।
जी।
तो भारत में हिंदू मेजॉरिटी में है तब भी हिंदुओं का कन्वर्जन हो रहा है, पाकिस्तान में हिंदू माइनॉरिटी में है तब भी उन्हीं का कन्वर्जन हो रहा है। ये, ये, ये बड़ा, ये नया आप देखो ना क्या सिचुएशन क्या हो रहा है।
अनोखा सिचुएशन।
हाँ हाँ, कि मतलब यहाँ पे भी हिंदुओं का कन्वर्जन, हिंदुस्तान में भी हिंदुओं का कन्वर्जन हो रहा है, पाकिस्तान में भी हिंदुओं का कन्वर्जन हो रहा है, पाकिस्तान में भी हिंदू घट रहे हैं, हिंदुस्तान में भी हिंदू घट रहे हैं।
हम्म। जी।
नब्बे परसेंट से आते आते चौरासी परसेंट, पचासी परसेंट आते आते सेवेंटी एट परसेंट हो गए।
हम्म।
और उस कम्युनिटी को माइनॉरिटी का दर्जा मिला हुआ है जो डेढ़ सौ लोकसभा क्षेत्रों में डिसाइड करती है कौन जीतेगा कौन हारेगा।
हम्म।
हमने जो माइनॉरिटी वाली पीएल में उसमें यही कहा कि जब एक परसेंट वोट से सांसद और विधायक का फ्यूचर डिसाइड होता है, एक परसेंट वोट से, तो बीस परसेंट वाले को आप माइनॉरिटी कैसे मान सकते हैं?
<laughs>
नागालैंड में अट्ठासी परसेंट क्रिश्चियन है, ठीक है, हिंदू है वहां पे आठ परसेंट।
हम्म। जी। हम्म। अच्छा।
अब जो क्रिश्चियन गवर्नमेंट है वो तो क्रिश्चियन अट्ठासी परसेंट वाली बनेगी ना, तो क्या वो माइनॉरिटी गवर्नमेंट है?
हाँ जी। नहीं, बिल्कुल नहीं। कैसे?
तो नागालैंड का तो मेजॉरिटी है ना, तो फिर नागालैंड में क्रिश्चियन क्रिश्चियंस को माइनॉरिटी कैसे कर सकते?
बिल्कुल मेजोरिटी है। <laughs>
आपके लक्षद्वीप में जहां सत्तानवे परसेंट मुस्लिम है वो माइनॉरिटी कहलाते हैं, दो परसेंट हिंदू है वो मेजॉरिटी कहलाते हैं।
हाँ। हाँ, हाँ, हाँ।
कश्मीर में हिंदू दो परसेंट है वो मेजॉरिटी कहलाते हैं, छियानवे परसेंट मुस्लिम माइनॉरिटी कहलाते हैं।
क्या बात है।
मिजोरम में जो माइनॉरिटी है वो मेजॉरिटी कहलाती है, जो मेजॉरिटी वो माइनॉरिटी कहलाती है। तो भारत के नौ राज्यों में उल्टा चल रहा है।
हम्म। उल्टा चल रहा है।
एक्चुअल में जो माइनॉरिटी है हिंदू वो मेजॉरिटी कहलाती है, एक्चुअल में जो मेजॉरिटी वो माइनॉरिटी कहलाती है। इसलिए मेरा ये मानना है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी है दो हज़ार पाँच में बाल, बाल पाटिल केस में सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस धर्माधिकारी के जस्टिस धर्माधिकारी के बेंच ने कहा भी था, इस religious based minority majority concept को खत्म करिए।
हम्म।
ऑलरेडी नाइनटीन फोर्टी सेवन में इसी रिलीजन के बेस पे डिवीजन हो चुका है।
जी।
फिर ऐसे में जब यहाँ सबको इक्वल राइट है, आर्टिकल फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन सारे राइट सबको है, इक्वलिटी बिफोर लॉ है, राइट टू रिलीजन सबको इक्वल है, राइट टू फ्रीडम सबको समान है, फिर माइनॉरिटी मेजॉरिटी क्यों कर रहे हैं?
बिल्कुल।
अनफॉर्चुनेटली लेकिन वो चल रहा है, इसी की लड़ाई मैं लड़ रहा हूँ।
हम्म।
अभी तक मैं मुझे लगता था कि यहीं दिल्ली में बैठे बैठे सब हो जाएगा, तो मैं बाहर नहीं जाता था, लेकिन फिर पिछले दो साल से मैंने बाहर निकलना शुरू किया।
हम्म। हम्म।
अब मैं मंडे टू फ्राइडे दिल्ली में रहता हूँ, सैटरडे संडे में बाहर जाता हूँ।
अच्छा। हम्म। हम्म।
और दो हज़ार तेईस में अभी तक हमने एक सौ पाँच पब्लिक डायलॉग किए हैं, जिसमें मेरा लास्ट में आपसे मीटिंग हुई थी वर्ल्ड हिंदू कांग्रेस में, वो मेरा एक सौ पाँचवां कार्यक्रम था दो हज़ार तेईस का, एक, एक साल में।
अच्छा। जी, जी। अच्छा, एक साल में दो एक अच्छा।
अब तक मैं एक सौ, डेढ़ सौ दिन बाहर रह चुका हूँ घर से। इस दो हज़ार तेईस में मैं एक सौ पचास दिन घर के बाहर रहा।
अच्छा। अच्छा, अच्छा।
बस जिस दिन PIL होती है उस दिन मैं दिल्ली में रहता हूँ, नहीं मैं बाहर चला जाता हूँ।
अच्छा।
लोगों से, लोगों के साथ डिस्कशन करता हूँ, लोगों, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि यहाँ दिल्ली में बैठे बैठे शायद लोगों को अवेयर कर पाना बड़ा मुश्किल है।
हम्म।
तो फिर हमने पूरे देश में घूमना शुरू किया है और अभी तक 105 जगह मैंने डायलॉग किए हैं अभी तक।
जी जी। जी Ashwini ji, thank you very much. आप इतना परिश्रम कर रहे हैं हम सब के लिए, आप बहुत इंपॉर्टेंट काम कर ले, कर रहे हैं। हमने कुछ ही चीज़ें कवर की है ब्रॉडली, नेक्स्ट टाइम हम और डिटेल में कवर करेंगे, but thank you so much. धन्यवाद। So that was the conversation. Hope you liked it. If you enjoyed this, please share this on WhatsApp and other media. Thank you very much, and I'll see you soon.